हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं Nishant, team physics CLC Sikar. तो देखो, किसी समझदार आदमी ने बहुत ही अच्छी पंक्तियां कही हैं कि मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, जिंदगी का हर एक पहलू एक इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलता नहीं है कुछ भी जिंदगी में, डरने वालों को मिलता नहीं है कुछ भी जिंदगी में, और लड़ने वालों के ही कदमों में जहान होता है। तो आप लोगों की आज की इस कंपटीशन भरी दुनिया में JEE की एक अच्छी रैंक को सिक्योर करने की जो लड़ाई चल रही है, उस लड़ाई को एक मजबूती देने के लिए जो टीम CLC ने एक GuruNEETi cum previous years paper for JEE Main की एक सीरीज चला रखी है, इस सीरीज में हम ऑलरेडी 13 यूनिट जो है वो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। साथ में वेव ऑप्टिक्स, सेमीकंडक्टर और एटॉमिक Physics को हम यूनिट 14 के फर्स्ट पार्ट में कुछ क्वेश्चन जो है ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज के इस सेशन में हम इसी का सेकंड पार्ट या कह सकते हैं जो रिमेनिंग क्वेश्चन जो हैं, जो 2019, 2020 और 2021 के JEE Main के फरवरी और मार्च अटेम्प्ट में जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फिर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखें जरा क्या बोला है, the time period of revolution of electron in its ground state orbit in hydrogen atom is 1.6 into 10 to the power minus 16 seconds. The frequency of the revolution of the electron in first excited state. कि भाई हाइड्रोजन के लिए जो ग्राउंड स्टेट है इसका टाइम पीरियड हमें दे रखा है 1.6 into 10 to the power minus 16 seconds. तो बोला है फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट मतलब n equal to 2 में जो इलेक्ट्रॉन जो रोटेट कर रहा होगा ऑर्बिट में, बताओ उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, फ्रीक्वेंसी पूछिए। क्लियर? तो देखो किसी भी nth orbit में हमें रेडियस का फॉर्मूला पता है जो कि होता है n square by z into a naught, जहां पर ए नॉट है हमारे पास हमारे पास ग्राउंड स्टेट की रेडियस जिसकी वैल्यू होती है 0.529 एंगस्ट्रॉम। क्लियर है क्या? साथ में वेलोसिटी की बात करें किसी भी nth orbit में तो वो आती है हमारे पास z upon n into two point one eight ten to the power six metre per second. ठीक है, अगर मैं किसी भी nth orbit में टाइम पीरियड की बात करूं तो टाइम पीरियड तुम साफ साफ लिख सकते हो, चली गई डिस्टेंस मतलब circumference 2 pi r upon speed v। तो आर की प्रोपोर्शनल रिलेशन देख लेते हैं। तो टी की टी के लिए आर जो प्रोपोर्शनल होता है वो होता है एन स्क्वायर अपॉन जेड के, और वी जो प्रोपोर्शनल है वो है जेड अपॉन एन के। तो यहां से टी प्रोपोर्शनल आ गया n cube by z square के। क्लियर? इस फॉर्मूले को काम में लेके, इस रिलेशन को हम काम में लेके इजीली टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि फ्रीक्वेंसी बेसिकली है क्या, the reciprocal of time period. Clear है क्या? तो देखो एक ही एटम के लिए बात की हाइड्रोजन के लिए, तो जेड की वैल्यू भी सेम हो जाएगी दोनों के दोनों ऑर्बिट्स में, तो सीधा सीधा सा टाइम पीरियड जो है वो प्रोपोर्शनल आ गया एन क्यूब के। क्लियर? तो हम कह सकते हैं कि भाई अगर ग्राउंड स्टेट में टी टाइम पीरियड है तो हमारे पास एन इक्वल टू 2 में कितना हो जाएगा, 8 टाइम्स हो जाएगा एन क्यूब से।
क्लियर? तो स-, हमारे पास सेकंड एक्स-, अ, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में एन इक्वल टू टू में टाइम पीरियड की जो वैल्यू है वो एट टाइम्स हो जाएगी ग्राउंड स्टेट के, तो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी हमारे पास वन अपॉन एट टी। अब वैल्यू रख दो तो one upon eight into time period हमें दे रखा है one point six into ten to the power minus sixteen. ये वैल्यू जब सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा हमारे पास seven point eight into ten to the power fourteen. Easily divide कर सकते हैं हम। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 56, अल्फा स्कैटरिंग पे क्वेश्चन है। बोला है the graph which depicts, uh, which depicts the result of Rutherford gold foil experiment with alpha particles where theta is scattering angle and n the number of scattering, scattered alpha particles. Clear? Rutherford ने जो अल्फा स्कैटरिंग का एक्सपेरिमेंट किया था कि भाई यहाँ से अल्फा पार्टिकल्स की बॉम्बार्डिंग की गई, यहाँ पर गोल्ड फॉइल का न्यूक्लियस था, तो अगर किसी थीटा एंगल पर, थीटा एंगल पर जो स्कैटर हुआ है हमारे पास अल्फा पार्टिकल, उसके लिए जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स का जो हमारे पास रिलेशन आया कि भाई ज-, कितने पार्टिकल्स थीटा एंगल पे स्कैटर हुए हैं, तो ये वैल्यू जो प्रोपोर्शनल आई थी हमारे पास Z square upon sine to the power four theta by two के। क्लियर? एक्सपेरिमेंट रिजल्ट था, सबने पढ़ा ये, ठीक है। तो आपसे पूछा है कि इस एन थीटा का थीटा के साथ क्या रिलेशन है, तो देखो जीरो से पाई में वेरिएशन देखना है, तो थीटा की वैल्यू हमारे पास यहाँ जीरो से पाई में है, तो थीटा बाई टू किसमें हो जाएगा, जीरो से पाई बाई टू में। तो हम साफ साफ कह सकते हैं जीरो से पाई बाई टू में साइन थीटा की जो वैल्यू है, यहाँ पर जीरो से पाई बाई टू में साइन थीटा बाई टू की जो वैल्यू है वो क्या होगी, इंक्रीज। अब साइन थीटा बाई टू की वैल्यू होगी तो नीचे जो ये डिनोमिनेटर में जो है ये इंक्रीज होगा। क्लियर? थीटा के साथ साथ क्या होगा, ये इंक्रीज, ये अगर डिक्रीज होगा तो एन थीटा की वैल्यू क्या होनी चाहिए, डिक्रीज होनी चाहिए। तो फोर्थ ऑप्शन जो है हमारे पास यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा। बोला है इसमें the energy required to ionize a hydrogen like ion in its ground state is nine Rydberg. तो बेसिकली यहाँ पर पहले तो एक एनर्जी की यूनिट दे रखी है रिडबर्ग, तो वन रिडबर्ग एनर्जी की हमारे पास वैल्यू होती है thirteen point six electron volt. Clear? तो इसने बोला है कि एक अननोन आयन है जिसका एटॉमिक नंबर हम मान लेते हैं जेड, उसमें एन इक्वल टू वन मतलब ग्राउंड स्टेट की जो आयोनाइजेशन एनर्जी है वो नाइन रिडबर्ग के इक्वल है। तो देखो किसी भी, किसी भी जेड एटॉमिक नंबर के लिए अगर हम उसको एन सेल से अगर आयोनाइज करना चाहते हैं तो आयोनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू आती है उसके लिए हमारे पास थर्टीन पॉइंट सिक्स Z square upon N square, किसी भी जेड एटम वाले के लिए एन ऑर्बिट के लिए। क्लियर। यहां ग्राउंड वाले स्टेट की बात की है कि भाई इस जेड वाले के लिए एन इक्वल टू वन जो है ग्राउंड स्टेट की जो आयोनाइजेशन एनर्जी है वो नाइन रिडबर्ग मतलब nine into thirteen point six हमें दे रखी है ग्राउंड वाले के लिए, तो एन की वैल्यू रख दो यहाँ पर वन। ठीक है, तो यहां से अगर देखो तो जेड की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, मतलब जो वो आयन जो है हमारे पास वो आयन कौन सा रहा होगा, वो रहा होगा lithium plus plus. Clear, Z पता लग चुका है। अब आगे क्या बोला है इसमें, what is the wavelength of the radiation emitted when the electron in this ion jumps from the second excited state to ground state. कि सेकंड एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड में आना है, तो n equal to to तो हो गई हमारे पास first excited state, n equal to three हो गया ग्राउंड हमारे पास सेकंड एक्साइटेड स्टेट। तो थ्री से वन के करस्पॉन्डिंग जो रेडिएशन आएगी उसके लैम्बडा निकालना, तो इजीली हम यहाँ फॉर्मूला लगा के लैम्बडा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि एक बार जेड आ गया अब तो इजीली ट्रांजिशन करके फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो देखो one upon lambda equal to होता है हमारे पास R Z square one upon lower energy state का square minus one upon higher energy state का स्क्वायर। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास one upon lambda equal to R into nine, ये हो जाएगा एट बाई नाइन। तो यहाँ से लैम्बडा की वैल्यू आ गई वन अपॉन एट are. ठीक है, तो वन अपॉन एट are की वैल्यू होती है one point one into ten to the power seven, ऐसा यूनिट में रखते हैं तो आंसर अपने आप यहाँ मीटर में आ जाएगा। सॉल्व करो तो ये वैल्यू आ जाएगी eleven point three six nanometre. तो इस ट्रांजिशन में जो हमारे पास जो रेडिएशन निकलेंगे उसकी वेवलेंथ होगी eleven point three six nanometre. तो ऑप्शन देखते हैं जरा, तो इलेवन पॉइंट थ्री सिक्स इसको राउंड करो, इसको राउंड अप करो तो इलेवन पॉइंट फोर बन जाएगा। तो थर्ड ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा। बोला है the first member of the Balmer series of hydrogen atoms has a wavelength of six five six one angstrom. The wavelength of the second member of Balmer series. तो देखो ऑर्बिट बनाते हैं n equal to one two three, ठीक है। जब भी ट्रांजिशन जो है वो किसी भी nth orbit से टू में होता है हमारे पास, तो ये सीरीज होती है हमारे पास बामर। क्लियर। अब इसने बोला है पहले तो कि बामर सीरीज की हमारे पास फर्स्ट मेंबर, बामर सीरीज का फर्स्ट मेंबर कौन सा हो जाएगा, जो थ्री से टू में गिरेगा, ये हो गया फर्स्ट मेंबर। इसके करस्पॉन्डिंग लैम्बडा वन की जो वैल्यू है ये हमको गिवन की है सिक्स फाइव सिक्स वन एंगस्ट्रॉम। तो बोला है सेकंड मेंबर, सेकंड मेंबर कौन सा हो जाएगा, जो फोर से टू में ट्रांजिशन देगा, ये हो जाएगा हमारे पास लैम्बडा टू। इसका लैम्बडा टू हमें पूछा है, तो रिलेशन लगाते हैं तो वन अपॉन लैम्बडा वन की वैल्यू हम लिख सकते हैं R Z square one upon lower energy state का square minus one upon higher energy state का स्क्वायर। यहीं से वन अपॉन लैम्बडा टू की वैल्यू लिखें तो ये आ जाएगा R Z square one upon lower energy state का square minus one upon higher energy state का स्क्वायर। तो ये वैल्यू बन गई R Z square into nine minus four five by four into nine, ये हो जाएगा हमारे पास R Z square Twelve by four into sixteen. दोनों को डिवाइड करते हैं, दोनों इक्वेशन को डिवाइड करेंगे तो ये आएगा यहाँ से relation, equation number two, equation number one. तो इक्वेशन टू अपॉन इक्वेशन वन करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी lambda one by lambda two, ये आ जाएगा हमारे पास twelve upon four into sixteen upon five by four into nine, ये गया, साथ में फोर से जाएगा थ्री टाइम्स, ये जाएगा फोर टाइम्स, तो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन बाई ट्वेंटी। तो लैम्डा टू की वैल्यू आ गई हमारे पास, ठीक है, ये आया lambda one by lambda two, तो लैम्डा टू की वैल्यू आ जाएगी twenty by twenty seven lambda one, ठीक है। लैम्डा वन की वैल्यू यहाँ पुट करते हैं तो लैम्डा टू आ जाएगा हमारे पास twenty by twenty seven, lambda one six five six one angstrom, ये वैल्यू आ जाएगी फोर एट सिक्स जीरो एंगस्ट्रंग या बोल दो फोर एट सिक्स नैनोमीटर। तो करेक्ट आंसर जो है वो नैनोमीटर में इस क्वेश्चन का हो जाएगा फोर एट सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन बोला है interference fringes are observed on a screen by illuminating two thin slits one M M apart. कि भाई इंटरफेरेंस में स्लिट्स के बीच का सेपरेशन हमको ये स्मॉल डी दे रखा है वन एम एम, साथ में बोला है लैम्डा दिया है, वेवलेंथ जो है वो है six three two point eight nanometre. The distance between the screen and the slit is hundred centimetre, मतलब वन मीटर हो गई है कैपिटल डी की वैल्यू, ठीक है। If a bright fringe is observed on a screen at a distance of one point two seven mm, कि भाई ब्राइट ब्राइट फ्रिंज जो है वो स्क्रीन पर हमने इतने एम एम पर ऑब्जर्व किया है from the central fringe. Central fringe से वाई की वैल्यू रखी है वन पॉइंट टू सेवन एम एम, यहां पर हमें एक ब्राइट फ्रिंज मिली है, तो पूछा है then the path difference between the waves which are reaching these points from the slit is close to, कि भाई इस पॉइंट पर हमसे पूछा है पाथ डिफरेंस की वैल्यू। तो देखो रिलेशन क्या है हमारे पास, इस y की वैल्यू आती है हमारे पास मैक्सिमा के लिए n lambda d by d, ठीक है, n lambda d by d. Maxima के लिए जो n lambda होता है ना यहाँ पर, ये यही इसका पाथ डिफरेंस होता है, तो इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो y equal to delta x d by d. अब हमसे पूछा क्या है डेल्टा x की वैल्यू, तो d into y by d, बस सारी वैल्यू पुट करनी है, अपने आप पाथ डिफरेंस यहाँ से निकल के आ जाएगा। तो रखते हैं जरा डेल्टा x की वैल्यू, ठीक है, डेल्टा x की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ, डी, डी की वैल्यू वन एम एम मतलब ten to the power minus three, ठीक है। वाई की वैल्यू दे रखी है हमें वन पॉइंट टू सेवन मतलब one twenty seven into ten to the power minus five metre upon D, ये है स्क्रीन ये वन, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास one point two seven into ten to the power minus six metre, ठीक है। ये यहाँ पर लेके आ जाए माइनस सिक्स मीटर मतलब वन पॉइंट टू सेवन माइक्रोमीटर, तो फोर्थ ऑप्शन जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जरा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखें। सिक्सटी में क्या बोला है, in a Young double slit experiment sixteen fringes are observed in a certain segment of the screen when light of wavelength seven hundred nanometer is used. If the wavelength of light is changed to four hundred nanometer, the number of fringes deserved or observed in the same segment of the screen would be. Clear है क्या? इस तरह का क्वेश्चन अपन जो है इसी यूनिट फोर्टीन के पार्ट वन में डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। इसी कॉन्सेप्ट पे जस्ट ये क्वेश्चन इन्हीं ईयर्स में थ्री ईयर्स में रिपीट हुआ है। क्लियर है क्या? तो देखें जरा। तो भाई ये एक हमारे पास एक एल लेंथ का सेगमेंट है, यहाँ ब्राइट फ्रिंज, यहाँ ब्राइट फ्रिंज, इनके बीच में जो सेपरेशन होता है वो होता है फ्रिंज विड्थ बीटा के इक्वल। अब देखो इस एल, एल लेंथ में, इस एल लेंथ में एक बार तो हमने लैम्बडा वन काम में लिया और इसी लेंथ में एक बार हमने लैम्बडा टू काम में लिया। क्लियर? तो यहां बने हमारे पास एन वन मैक्सिमा, ठीक है, एन वन ब्राइट फ्रिंज बोलिए, तो एन वन ब्राइट फ्रिंज के करस्पॉन्डिंग ये लेंथ कितनी हो जाएगी, तो देखो यहां पर बीटा डिफरेंस, अगले के बाद में फिर बीटा आएगा, तो एन वन के लिए आ जाएगा एन वन बीटा वन, ये लेंथ हो जाएगी हमारे पास एल। क्लियर? हर एक का सेपरेशन बीटा, तो एन वन के लिए कितना हो जाएगा beta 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 N one into beta, ये तो एल की वैल्यू आ गई। यहां अगर मैं देखूं तो एल की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास एन टू इंटू बीटा। अब एल दोनों में सेम है क्योंकि सेगमेंट जो है वो तो सेम रखा है, लैम्बडा को तो चेंज किया है, तो हम बोल सकते हैं एन वन बीटा वन बराबर हो जाएगा N two beta two. Clear? अब वैल्यू रखो तो एन वन बीटा की वैल्यू होती है हमारे पास lambda D by D equal to N two lambda two D by two, क्योंकि केवल वेवलेंथ को चेंज करने की बात की गई है, बाकी जो भी हमारे पास इक्विपमेंट्स है, बाकी जो हमारे पास सेटअप है उसको छेड़ा नहीं गया है, तो डी और डी, कैपिटल डी और स्मॉल डी को हम सेम मान सकते हैं। तो रिलेशन आएगा हमारे पास N one lambda one equal to N two lambda two. अब देखो क्या बोला है कि सिक्सटीन फ्रिंज तो हमको तब मिली जब हमने सेवन हंड्रेड नैनोमीटर काम में लिया, तो बताओ फोर हंड्रेड पे कितना मिलेगा, तो इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ये वैल्यू आ गई हमारे पास ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट फ्रिंजेस हमको मिलने वाली है फोर हंड्रेड नैनोमीटर वेवलेंथ काम में लेने पर। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखें जरा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन जो है हमारे पास लॉजिक सर्किट का क्वेश्चन है, सेमीकंडक्टर का क्वेश्चन है।
ठीक है, क्या बोला है इसमें? In the following digital circuit what will be the output at Z when the input A B are given as below. Clear? ये चारों इनपुट के करस्पॉन्डिंग आउटपुट पूछा है। तो पहले तो ये जो हमारे पास आउटपुट मिल रहा है उसके लिए हम बुलियन एक्सप्रेशन निकाल लेते हैं कि किस तरह का एक्सप्रेशन निकलेगा। तो देखना जरा कि भाई ए इनपुट यहां से आया, यहां से बी इनपुट आया, यहां से इस पे ए आया, ये बी आया। नैंड गेट है मल्टीप्लाई करा के बाहर लगाएगा, और गेट है ऐड कराएगा। क्लियर? तो यहां से ये ए बी बार इन दोनों को फीड, इस एंड गेट को फीड कराया, तो एंड गेट इन दोनों को क्या करा देगा, मल्टीप्लाई, मतलब A B bar into A plus B मिल गया। यहां से ए बी बार आ गया। क्लियर? तो पहले तो जरा मैं इस एक्सप्रेशन को थोड़ा सा सिंपल कर देता हूं। तो इसको ओपन करते तो ये बन गया A bar plus B bar into A plus B, multiple करो तो A bar into A zero, B bar into A, अब बी से मल्टीपल करते तो plus A bar into B, B bar into B zero हो जाएगा। तो ये आ गया यहां वाला। अब इन दोनों को क्या किया है इसने, नॉर गेट ने ऐड करके बाहर लगाएगा, तो आउटपुट की वैल्यू आएगी, पहले तो इनको ऐड करेगा फिर इसके ऊपर बार लगाएगा, तो वाई की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। देखो क्या, इसको ओपन कर लो तो ये आ जाएगा A bar plus B bar plus B bar A plus A bar B के ऊपर होल बार। तो वाई की वैल्यू अब इन दोनों इक्वेशन में से अगर अपन देखें तो देखो क्या कुछ कॉमन आया तो कॉमन लेते हैं, इस वाले में और इस वाले में ए बार कॉमन आ गया तो ये बन जाएगा वन प्लस बी, इन दोनों में बी बार कॉमन आ गया तो B bar one plus A, इसके ऊपर चल रहा होल बार। अब देखो वन में कुछ भी ऐड करो तुम वन ही मिलता है हमें बुलियन एक्सप्रेशन में, तो ये भी वन बन गया, ये भी बन गया, तो वाई की वैल्यू आ गई हमारे पास A bar plus B bar के ऊपर होल बार। बार ओपन करोगे तो ये बन जाएगा A double bar B double bar मतलब ए बी। तो ये पूरा का पूरा जो इक्वेशन जो है ना, हमारा पूरा का पूरा जो सर्किट है वो इफेक्टिवली एंड गेट की तरह बिहेव कर रहा है। अब एंड गेट के लिए हमें इनपुट्स दे रखे हैं, उसके करस्पॉन्डिंग हम आउटपुट निकाल सकते हैं कि भाई जब वन और जीरो देगा तो वन इंटू जीरो जीरो मिलेगा, जीरो इंटू जीरो तो जीरो मिलेगा ही, वन इंटू वन वन मिलेगा, जीरो इंटू वन ये जीरो मिलेगा, तो आउटपुट ये मिलने वाले हमें जीरो जीरो वन जीरो। तो ऐसा ऑप्शन जो है हमें, हमें फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर 62 क्या बोला है इसमें, in a hydrogen atom the electron makes a transition from n plus one level to nth level. Clear? यहां से यहां तक ट्रांजिशन किया है तो इसमें क्या होगा, कोई फोटोन रेडिएट होगा। तो बोला है frequency of radiation emitted is proportional to, कि ये जो रेडिएटेड फोटोन जो है इसकी फ्रीक्वेंसी किसके प्रोपोर्शनल होगी। तो देखो इस फोटोन की हम एनर्जी लिख सकते हैं E equal to H F, और इसकी वैल्यू आएगी हमारे पास 13.6 Z square one upon lower energy state का square upon one minus higher energy state का होल स्क्वायर। क्लियर? तो यहां से हम इजीली फ्रीक्वेंसी का प्रोपोर्शनली रिलेशन निकाल सकते हैं। तो ये आ जाएगा देखो नीचे N square N plus one का होल स्क्वायर, ऊपर बन जाएगा एन प्लस वन का whole square minus N square. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास two N plus one upon N square N plus one का होल स्क्वायर। साथ में हमें दे रखा है कि स्मॉल एन की जो वैल्यू वन के कंपेरिजन में बहुत ज़्यादा है, तो एन वाले टर्म्स के कंपेरिजन में हम वन को इग्नोर कर सकते हैं, तो ऊपर बच जाएगा हमारे पास प्रोपोर्शनली में एन, नीचे बच जाएगा प्रोपोर्शनलिटी में एन की पावर फोर। तो ये रिलेशन आ गया हमारे पास frequency proportional to one upon N to the power three. तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारे पास यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री। हाँ भाई क्या बोला है इसमें, when a diode is forward biased it it has a voltage drop of point five volt की जब भी हम इस डायोड को फॉरवर्ड बायस में लगाएंगे तो इस पे जो वोल्टेज ड्रॉप है वो पॉइंट फाइव वोल्ट का आएगा। The safe limit of the current through the diode is ten milli ampere की फॉरवर्ड बायस में जब इसमें लगा दिया तो इसमें टेन मिली एम्पियर तक ये इजीली ऑपरेट करता रहेगा। क्लियर है क्या, सेफ लिमिट है इसकी, ठीक है। माइक्रो एम्पियर होता तो रिवर्स बायसिंग में पता ही है हमें, रिवर्स बायसिंग में इसमें माइक्रो एम्पियर में करंट फ्लो होता है, फॉरवर्ड में मिली एम्पियर में। If a battery of EMF 1.5 volt is used in the circuit, the value of minimum resistance to be connected in series with the diode so that the current does not exceed the safe limit. कि ये डायोड क्लियर, इसको हमने फॉरवर्ड बायस में लगाया 1.5 वोल्ट की बैटरी से, क्लियर। तो इस पे जो ड्रॉप आया है ना वो आया है 0.5 वोल्ट का, और इसमें से मैक्सिमम करंट जो जा सकता है उसकी वैल्यू हमें दी है 10 मिली एम्पियर। तो बोला इसको सेफ रखने के लिए इसके सीरीज में कितना रेजिस्टेंस लगाना चाहिए, तो सर्किट में करंट निकालना है बस। तो देखो यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो, यहाँ 1.5, 1.5, यहाँ आ जाएगा हमारे पास 1 वोल्ट। तो आई की वैल्यू हमें पता ही है, आई की वैल्यू कितनी है 10 मिली एम्पियर, इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन are. तो यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वन, ये हो जाएगा हमारे पास कितना ten to the power minus ten milli ampere ना, हम्म ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे ten to the power minus two, तो यहाँ आ जाएगा ten to the power minus two, तो ये आ गया हंड्रेड ओम। तो हमें सीरीज में हंड्रेड ओम जो है वो लगाना पड़ेगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 64। 64 में क्या बोला देखो जरा, बोला in a Young's double slit experiment light of 500 nanometer is used to produce interference pattern. Okay, when the distance between the slits is zero point zero point zero five M M, की जो स्लिट्स के बीच का जो स्मॉल डी है वो हमें दे दिया है। The angular width in degree of the fringe formed on the distance screen is close to, कि भाई ये हमारे पास सेटअप हो गया, क्लियर। यहां से ये काफी सेपरेशन पे स्टैंडर्ड सेटअप ले तो काफी डिस्टेंस पे होगा। अब यहाँ सेंट्रल फ्रिंज के, के पास में यहाँ हमारे पास क्या बन रहे होंगे, फ्रिंजेस बन रही होंगी, क्लियर। जिसके लिए फ्रिंज विड्थ कितनी होती है बेटा, वो होती है लैम्डा डी बाई डी, ये है हमारे पास डी, क्लियर। तो इसके जस्ट पास के वाले पॉइंट्स के लिए बात करें तो ये बोला है कि इसके लिए ये वाली जो एंगुलर फ्रिंज विड्थ है ये कितनी है। तो देखो ये हमारे पास काफी डिस्टेंस पे, काफी डिस्टेंस पे है, तो हम इसको क्या मान सकते हैं कि ये हमारे पास एक डी, डी लेंथ का क्या है, डी लेंथ का डी रेडियस का एक तरह से एक सर्कुलर वाला पार्ट मान सकते हैं इसको, क्लियर, क्योंकि काफी डिस्टेंस पर है ये।
तो ये एंगल जो सारे के सारे बहुत कम होंगे। क्लियर। अभी अगर सर्कुलर आर्क है जिसके हमें आर्क की लेंथ बीटा पता है, ये रेडियस जो है हमें डी पता है, तो हम ये एंगल थीटा निकाल सकते हैं। थीटा की वैल्यू आ जाएगी बीटा अपॉन डी, तो ये आ जाएगा लैम्बडा अपॉन स्मॉल डी। ये जो है हमारे पास एंगुलर विड्थ हो जाएगी। क्लियर है क्या? ठीक है। अब देखो ये अगर स्क्रीन अगर पास में होती ना तो हर फ्रिंज के लिए मैक्सिमम, हर, हर फ्रिंज के लिए थीटा जो है वो डिफरेंट आता। क्लियर। इसलिए इसने क्वेश्चन में ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है क्या, टू प्रोड्यूस when the, ठीक है, the angular width in degree form on the distance screen. Clear है क्या कि स्क्रीन जो है वो ऑलरेडी बहुत दूर है, उस पर पूछा है हमें। ठीक है भाई, तो थीटा की वैल्यू आ गई लैम्डा बाई डी। अब तो वैल्यू रखो आंसर पाओ। लैम्डा की वैल्यू हमें दे रखी है 500 नैनोमीटर, मतलब 5 into ten to the power minus seven metre. D की वैल्यू दे रखी है हमें 5 एम एम, मतलब 5 into ten to the power minus five. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 0.01 रेडियन। आंसर हमसे डिग्री में पूछा है, तो 1 रेडियन होता है 57 डिग्री, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 0.57 डिग्री के इक्वल। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास थर्ड ऑप्शन। क्लियर। तो क्वेश्चन नंबर 65 देखें जरा क्या बोला है इसमें, two light waves having the same wavelength lambda in vacuum are in phase initially. कि लाइट सोर्स है हमारे पास, ये वैक्यूम में इनकी वेवलेंथ लैम्बडा है और फेज भी सेम है। आगे क्या बोला है, the then the first wave travels a path L one through a medium of refractive index N one. कि इससे जो वेव है वो एक एल वन लेंथ और एन वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मीडियम में चली है। इससे जो निकली वेव है वो एन टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और एल टू लेंथ के मीडियम में चली है। तो इनमें फेज डिफरेंस पूछा है। तो देखो इफेक्टिव ऑप्टिकल पाथ पे बेस्ड क्वेश्चन है कि जब भी लाइट जो है किसी एन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और एल लेंथ के मीडियम में चलती है, तो मीडियम में तो एल लेंथ हो गई, इसके करस्पॉन्डिंग वैक्यूम में जो इफेक्टिव पाथ आता है वो आता है एन एल। इसी को काम में लेना है। तो देखो इसके पाथ की बात करूं तो इसका पाथ कितना हो जाएगा effective N one into L one, इसका हो जाएगा N two into L two. तो पाथ डिफरेंस की वैल्यू क्या आ गई, ये आ गई N one L one minus N two L two. Clear. अब फेज डिफरेंस निकालना है तो हमें पता है फेज डिफरेंस होता है two pi by lambda delta x, तो N one L one minus N two L two. Option match करते हैं जरा फेज डिफरेंस के करस्पॉन्डिंग, फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट दे रखा है तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 66 की तरफ चलते हैं। ठीक है, देखना जरा क्या बोला है इसमें, if a semiconductor photodiode can detect a photon with a maximum wavelength of 400 nanometer, then its band gap energy. Band gap energy निकालनी है, सीधा लैम्बडा दे रखा है तो ए की वैल्यू हम बोल सकते हैं वन फोर, ठीक है, नैनोमीटर में दे रखा तो one four two zero electron volt upon lambda की वैल्यू नैनोमीटर में रख दो तो 400, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर, सीधा फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था ये।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 67 की तरफ। हाँ भाई, क्या बोला है इसमें, a beam of plane polarised light of a large cross sectional area and uniform intensity of 3.3 watt per metre square falls normally on a polariser. ठीक है, तो प्लेन पोलराइज लाइट गिरी है, ना कि अनपोलराइज लाइट। क्लियर, हमें पता है कि ये अगर पोलराइजर है, हमारे पास पोलराइड है, इस पे अगर अनपोलराइज आती तो यहाँ आई नोट बाई टू हो जाता। अब प्लेन पोलराइज आई ऑलरेडी, तो आई नोट का आई नोट ही रहेगा। क्लियर, आगे क्या बोला है, on a polariser cross section are this, polariser का क्रॉस सेक्शन हमें दे रखा है इसका area, which rotates about its axis with an angular velocity 31.4 radian per second, the energy of the light passing through the polarizer per revolution is close to। ठीक है, तो देखें जरा कैसे निकालेंगे इसको कि भाई यहां से आई हमारे पास इंटेंसिटी आई नोट, यहां पर भी पहुंचेगी आई नोट। जो सेकंड वाला पोलराइजर है, पोलराइजर है इस दोनों के दोनों कॉम्बिनेशन में, वो है मान लो किसी थीटा एंगल पर टी टाइम में वो ओमेगा टी घूम गया, तो यहां पर हम इंटेंसिटी निकलेंगे आउटपुट वाली I naught cos square omega T. Clear, तो I average निकाल लेता हूं पहले तो इसके करस्पॉन्डिंग में। I average की वैल्यू निकाली जाए तो आई नॉट कॉस स्क्वायर का एवरेज आता है आई नॉट बाई टू। ठीक है, तो पी एवरेज की वैल्यू हो जाएगी average intensity into area A. तो यहाँ से ठीक है, ये तो आ गई हमारे पास ना। साथ में बोला है कि भाई एक साइकिल में बताना, तो एक साइकिल में निकालने के लिए एनर्जी को हम क्या करें, एवरेज एनर्जी आ जाएगी हमारे पास average power into time period. ठीक है, तो ये आ गया I naught into A by T, time period हो जाएगा टू पाई बाई ओमेगा। अब यहाँ से हम इजीली वैल्यू निकाल सकते हैं। तो आई नॉट की वैल्यू इनिशियली हमें दे रखी है 3.3, एरिया की वैल्यू हमें दे रखी है three into ten to the power minus four, two into pi की वैल्यू 3.14, ओमेगा की वैल्यू 31.4। ठीक है, ये नीचे 2 था है ना, 2, ये आ गई वैल्यू। सॉल्व करते जरा ऐसे, तो देखो 2 से 2 गया, इससे ये वैल्यू हमारे पास जाएगी 1/10 टाइम्स, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 9.9 point nine into ten to the power minus five, या इसी को हम बोल सकते हैं, थोड़ा सा एक मिनट, क्या 31.4 है ना, हाँ, तो ये जाएगी one upon ten times, okay ठीक है, तो माइनस फाइव, ठीक है, nine point nine ten to power minus five. तो देखते हैं जरा ऑप्शन 9.9 वाला, तो 9.9 वाला तो कुछ है नहीं, तो इसको हम लिख ले point nine nine into ten to the power minus four joule, तो ये वैल्यू अप्रॉक्स आ गई one into ten to the power minus four joule. तो फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके आंसर। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 68 बोला है इसमें in the line spectra of hydrogen atom difference between the largest and the shortest wavelength of the Lyman series is 304 angstrom, then the corresponding difference for the Paschen series. तो हाइड्रोजन के लिए अगर हम ड्रॉ करें तो ये n equal to one two three four, इसी तरह से फाइव आता जाएगा। लाइमन का मतलब है हमें फर्स्ट में ट्रांजिशन करवाना है और पास्चन का मतलब है हमें थर्ड में ट्रांजिशन कराना है। तो देखो जब इलेक्ट्रॉन जो है वो हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट में ट्रांजिशन करेगा तो फोटोन रिलीज करेगा और उस फोटोन की एनर्जी हम बोल सकते हैं E equal to H C by lambda होगी। अब अगर हमें लैम्बडा की वैल्यू मैक्सिमम चाहिए तो ई मिनिमम होना पड़ेगा। क्लियर? लैम्बडा जब मैक्सिमम होगा तो ई मिनिमम होगा। क्लियर? और लैम्बडा जब मिनिमम चाहिए तो ई मैक्सिमम होगा। तो पहले तो लाइमन के करस्पॉन्डिंग बात करते हैं। तो लाइमन के करस्पॉन्डिंग अगर हमें लैम्बडा मैक्सिमम चाहिए तो ई मिनिमम मतलब ई मिनिमम तो यहां से यहां तक आएगा टू से वन तक, यहां पर तो मिलेगा lambda minimum, lambda L, lambda lowest. Clear? Sorry, ये मिल जाएगा हमारे पास लैम्बडा हाईएस्ट, क्योंकि एनर्जी मिनिमम है तो लैम्बडा हाईएस्ट होगा। क्लियर? अब लैम्बडा हमें क्या चाहिए? मिनिमम। लैम्बडा मिनिमम मतलब एनर्जी हाईएस्ट, तो इनफाइनाइट से वन वाला यहां मिलेगा lambda minimum. Clear? Similarly Paschen के लिए बात करें तो इनफाइनाइट वाला तो हमें मिल जाएगा लैम्बडा मिनिमम, और जस्ट पास वाला जो है फोर से थ्री वाला ये मिल जाएगा लैम्बडा मैक्सिमम, लैम्बडा हाईएस्ट। इसको मैं डैश डैश नाम दे देता हूं, ये लैम्बडा एच और लैम्बडा एल हो जाएंगे। तो देखो पहले तो हम लाइमन के करस्पॉन्डिंग निकालते हैं। तो लाइमन के करस्पॉन्डिंग अगर बात करें तो वन अपॉन लैम्बडा एल की वैल्यू आ जाएगी आर, हाइड्रोजन इसलिए जेड स्क्वायर की value one, one upon lower energy state का square upon higher energy state का स्क्वायर, तो ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ से lambda L equal to one by R. Clear? इसी के करस्पॉन्डिंग हाईएस्ट एनर्जी की, हाईएस्ट लैम्बडा की बात करें तो one upon lambda H equal to R Z square, one upon lower energy state का square upon one upon higher energy state का स्क्वायर, तो इससे लैम्बडा एच की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास थ्री बाई फोर, तो फोर अपॉन थ्री आर। ठीक है, फोर अपॉन थ्री आर। तो यहाँ अगर अपन डिफरेंस देखें लाइमन में तो lambda H minus lambda L का डिफरेंस हमें दे रख देख सकते हैं हम four by three minus one, तो ये आ जाएगा वन अपॉन थ्री आर, और ये वैल्यू हमें दे रखी है थ्री जीरो फोर एंगस्ट्रॉम। क्लियर? अब इसी के करस्पॉन्डिंग पास्चन की बात करें तो देखो यहाँ लैम्बडा मिनिमम निकालते तो वन अपॉन लैम्बडा डैश की वैल्यू आएगी हमारे पास R Z square, one upon lower energy state का square minus one upon higher energy state का स्क्वायर, तो यहाँ से लैम्बडा एल आ गया nine by R. Clear? Highest अगर निकालें तो लैम्बडा एच डैश की वैल्यू आएगी R Z square, one upon lower energy state का स्क्वायर माइनस हायर का स्क्वायर, तो ये वैल्यू आएगी हमारे पास लैम्बडा एच की value sixteen into nine upon seven R. Difference की अगर बात करें तो lambda H dash minus lambda L dash ये हो जाएगा हमारे पास sixteen by seven into nine by R minus nine by R, तो डिफरेंस आ गया nine by R sixteen upon seven minus one, तो ये हो गया हमारे पास, ठीक है, eighty one by seven R, इतना डिफरेंस आ गया। अब इस रिलेशन को काम में लेके ये वैल्यू यहाँ हम पुट कर दे तो हमारे पास इसका डिफरेंस आ जाएगा। कैलकुलेशन है बस, फॉर्मूला लगा के बस दो बार कैलकुलेशन करनी है। तो नया डिफरेंस जो है पास्चन में लाइमन के करस्पॉन्डिंग देखो तो कितना आ जाएगा, eighty one by seven, one upon R की वैल्यू वहां से हम लिख सकते हैं three zero four into three, तो ये वैल्यू आ जाएगी ten five three three point one four angstrom. तो नया डिफरेंस जो है लाइमन के करस्पॉन्डिंग पास्चन में इतना डिफरेंस होगा, तो नियरेस्ट इंटीजर में ये वैल्यू हो जाएगी टेन फाइव थ्री थ्री। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखें जरा। लॉजिक सर्किट का क्वेश्चन है, बोला है identify the operation perform by the circuit given below, कि ये जो है हमारे पास इसके इफेक्टिव आउटपुट जो है इनमें से किसके इक्वल आ रहा है। तो देखो ये हमारे पास आ, ये हमारे पास नॉर गेट, सारे के सारे नॉर गेट दे रखे हैं, इसमें कॉमन इनपुट दिया तो ये तो नॉट की तरह बिहेव करेगा। तो यहाँ आया ए बार, यहाँ आया बी बार, यहाँ आया सी बार। अब नॉर गेट जो है पहले तो इनको ऐड करेगा, उसके बाद इस पर बार लगाएगा। तो इसको अगर अपन सॉल्व करते तो ये बन जाएगा A B C double bar double bar double bar, तो ये बन गया ए बी सी। मतलब ये जो है कॉम्बिनेशन वो and sorry A B C, तो ये जो है कॉम्बिनेशन हमारे पास एंड गेट की तरह बिहेव करने वाला है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की तरफ चलते हैं। हाँ भाई सेवेंटी में क्या बोला है हमें, बोला है orange line of wavelength six thousand into ten to the power minus ten metre, मतलब basically six thousand angstrom, illuminates a single slit of width point six into ten to the power minus four. Single slit का हमें क्या दे दिया, विड्थ दे दिया ये ए, ठीक है, और साथ में लैम्बडा दे दिया। तो बोला है the maximum possible number of diffraction minima produced on the path on both sides of a central maxima is equal to, कि भाई सेंट्रल मैक्सिमा जो यहाँ बनेगा ना इस डिफ्रैक्शन के पैटर्न में, इसके दोनों तरफ टोटल कितने मिनिमा बनेंगे हमारे पास। तो देखो यहां से अगर सेंटर से किसी एंगल थीटा पे बात करूं, ठीक है, तो पॉइंट सोर्स के लिए अगर लिया जाए भाई यहाँ पर और यहाँ पर, इन दोनों के बीच में अगर पाथ डिफरेंस लिखा जाए यहाँ, तो ए साइन थीटा आ जाएगा पाथ डिफरेंस। और अगर मिनिमा चाहिए तो डिफ्रैक्शन में ये इंटरफेरेंस का उल्टा होता है, तो यहाँ पाथ डिफरेंस कितना आएगा, एन लैम्बडा। क्लियर। अब एन की वैल्यू हमें निकालनी है, एन की वैल्यू हमें निकालनी है तो देखो ये कितना आ जाएगा, एन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से A sine theta by lambda. Clear. अब देखो एन की मैक्सिमम वैल्यू, एन की मैक्सिमम वैल्यू कब आएगी, जब थीटा मैक्सिमम होगा, तो थीटा मैक्सिमम हो सकता है 90, तो साइन 90 मतलब एन की मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी A by lambda. A by lambda maximum minima बनेंगे हमारे पास ऊपर, इतने मिनिमा नीचे बनेंगे, तो टोटल मिनिमा आ जाएंगे two A by lambda. Value रखते हैं, टोटल मिनिमा आ गई हमारे पास, वैल्यू रखो तो टू ए की वैल्यू हमें क्या दे रखी है, ये दे रखी है point six into ten to the power minus four, lambda की वैल्यू सिक्स थाउजेंड एंगस्ट्रॉम मतलब six into ten to the power minus seven, ठीक है। तो ये वैल्यू बन गई हमारे पास, सिक्स से सिक्स गया, two into ten to the power two, two hundred जो है यहाँ पर हमारे पास मिनिमा बनने वाले हैं टोटल इसमें। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 71। हाँ भाई 71 में क्या बोला है, with increasing biasing voltage of a photo diode the photo current magnitude is. तो देखो फोटो डायोड जो है हमेशा वो हम रिवर्स बायसिंग में काम में लेते हैं, और रिवर्स बायसिंग में जो डायोड जो है उसके लिए कैरेक्टरिस्टिक कर्व कैसा आता है, ये कुछ इस तरह का आता है। क्लियर? रिवर्स बायसिंग में कि रिवर्स बायसिंग में अगर तुम वोल्टेज बढ़ाते जाओ तो करंट पहले तो इंक्रीज होगा और उसके बाद क्या हो जाता है, सैचुरेट हो जाता है। अब यहां पर बोला है कि भाई with, with increasing biasing voltage of a photo diode the photo current in magnitude will, तो मैग्नीट्यूड के साथ क्या होगा, पहले इंक्रीज होगा then saturate, तो increase initially and saturates finally. Fourth option जो है वो इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 72 में बोला है a particle of mass 200 megavolt upon c square collides with a hydrogen atom at rest. Basically atomic collision का क्वेश्चन है। Soon after the collision the particle comes to rest and the atom recoils and goes to first excited state. The initial kinetic energy of the particle in electron voltage Ny for the value of n. Given the mass of hydrogen is this. इसको मैं लिख सकता हूं 10 to the power 3 mega electron volt पर सी स्क्वायर। तो कंपैरिजन की जाए तो पार्टिकल के मास को अगर m मान लिया जाए तो हाइड्रोजन का मास जो है वो हमारे पास कितना है, 5 टाइम्स ऑफ फाइव एम। समझना जरा कहानी क्या है कि ये m मास का पार्टिकल मान लो we not से आया, इनिशियली इसकी एनर्जी थी half m V naught square, rest पे फाइव एम मास का हाइड्रोजन एटम है, इसको हिट किया और हिट करने के बाद खुद रेस्ट पे आ गया। अब फाइव एम मूव करेगा मान लो बी डैश से, तो मोमेंटम कंजर्वेशन से एक तो तुम बी डैश इजीली निकाल सकते हो कि इनिशियल मोमेंटम है एम बी नॉट, फाइनल हो जाएगा five m B dash, B dash की वैल्यू आ गई हमारे पास बी नॉट बाई फाइव। तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी की अगर बात करूँ तो देखो इसके पास तो है नहीं, केवल हाइड्रोजन के पास है, तो के फाइनल हो गया हमारे पास half five m B naught square by twenty five. तो ये वैल्यू आ गई half M B naught square by five. Kinetic energy clear. अब देखो पहले काइनेटिक एनर्जी थी हमारे पास half M V naught square, अब रह गई इतनी, तो चेंज कितना आया, काइनेटिक एनर्जी में लॉस हुआ कितने का, डेल्टा क्या आ गया हमारे पास half M V naught square minus one by two M B square by five, तो ये आ जाएगा half four by five M V naught square. मतलब मैं बात कहूं तो ये हमारे पास फोर बाई फाइव के इनिशियल टाइम से, ठीक है। अब देखो यहां पर बहुत सारे एटम्स नहीं है, यहां पर हम एक पार्टिकल और एक हाइड्रोजन एटम की बात करते हैं, तो ये जो एनर्जी है ना वो हीट की फॉर्म में तो लॉस होने से रही, तो ये एनर्जी जाएगी कहाँ, ये एनर्जी जो है हमारे पास क्वेश्चन में बोला भी है कि इस एनर्जी को काम में लेके इलेक्ट्रॉन जो है वो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट तक, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में पहुंच गया। क्लियर है क्या, एनर्जी एब्जॉर्ब करके। अब देखो एनर्जी एब्जॉर्ब करके फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में पहुंचा है, मतलब एन इक्वल टू टू में पहुंचा है, तो पहले एन इक्वल टू वन में रहा होगा, मतलब इतनी एनर्जी को लेके इलेक्ट्रॉन वन से टू में चला गया। अब देखो हाइड्रोजन में हमें पता है कि वन और टू के बीच में एनर्जी का डिफरेंस होता है टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मतलब ये जो एनर्जी लॉस हुई है इसकी वैल्यू रही होगी टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहां से देखो के इनिशियल की वैल्यू कितनी आ गई, के इनिशियल की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास fifty one by four electron volt. इसने बोला है कि ये जो एनर्जी है वो एन बाई फोर है, तो एन की वैल्यू हमें साफ साफ दिखाई दे रही है फिफ्टी वन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा क्या बोला है। Two coherent sources of sound S one and S two produces wave of same wavelength lambda equal to one metre in phase. कि दोनों हमारे पास S one S two sound source हैं, दोनों फेज में हैं और दोनों के लिए जो वेवलेंथ की वैल्यू है वो दे रखी है lambda equal to one metre. साथ में बोला है S one and S two are placed one point five metre apart, a listener located at L point two metre in front of the S two, ठीक है, find that the intensity is minimum, ठीक है। तो इस पर यहां पर एल पर जो इंटेंसिटी है वो लिसनर को क्या मिली है, मिनिमम मिली है। तो देखो ये टू है, ये वन पॉइंट फाइव है, तो पाइथागोरस से ये आ जाएगा हमारे पास टू पॉइंट फाइव। तो एस वन और एस टू से आने वाली वेव्स के लिए पाथ डिफरेंस हो गया पॉइंट फाइव, तो यहाँ मिनिमम मिला, तो मिनिमा की वैल्यू आ गई पॉइंट फाइव मीटर, मतलब लैम्बडा बाई टू। क्लियर। अब क्या बोला है इसने, the listener moves away from S one keeping the distance from S2 to S2 fixed, the adjacent maxima of intensity is observed when the listener is at a distance d from S1 then the d is. कि भाई यहां से ये टू मीटर डिस्टेंस सेम रखते हुए आगे मूव किया, ये डिस्टेंस d है, तो यहां पर उसे लगातार मिलने वाला जो मैक्सिमा वो मिल गया। तो देखो यहाँ पर लैम्बडा बाई टू पर मिनिमम मिला है, तो एडजेसेंट मैक्सिमा मिलेगा कितने पर, लैम्बडा पर। तो यहाँ डेल्टा एक्स की वैल्यू लैम्बडा मतलब वन मीटर रही होगी। तो पाथ डिफरेंस लिख दो d minus two equal to 1 metre, तो डी की वैल्यू रही होगी यहां पर 3 मीटर, मतलब third option. Okay, next question की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 74। हाँ भाई 74 देखना जरा क्या है। बोला two Zener diodes A and B breakdown voltage of 6 volt and 4 volt respectively are connected as shown in the figure. The output voltage V naught variation with input voltage linearly increasing with time is given by which of the following curve. Clear है क्या कि इनपुट वोल्टेज जो है उसको लीनियरली हमने इंक्रीज किया, आउटपुट का ग्राफ बनाना है। तो देखो आउटपुट पे वही मिलेगा जो आरएल पे मिलेगा या कह दो इन टर्मिनल्स पे मिलेगा। क्लियर, इन टर्मिनल्स पे मिलने वाला है। जनरली अगर हम वोल्टेज रेगुलेटर की बात करें तो वहां हमें ऐसा सर्किट मिलता है कि ये हमारे पास एक जीनर डायोड हो गया, इसके सीरीज में यहाँ कोई रेजिस्टेंस नहीं होता, जैसे 100 दे रखा है, ये डायरेक्ट लोड रेजिस्टेंस होता है। तो शुरुआत में तो इसी पे करंट आता रहता है, इसी पे वोल्टेज बढ़ता रहता है। एक बार जब इस जीनर डायोड के पिन पॉइंट्स का वोल्टेज बी जेड को अप्रोच कर लेता है तो ये वोल्टेज हो जाता है कांस्टेंट। अब इस पे वोल्टेज कांस्टेंट है, आगे कोई रेजिस्टेंस है नहीं, तो आउटपुट पे भी कांस्टेंट हो जाएगा। इस तरह से वोल्टेज रेगुलेट करता है। बट यहाँ अगर हम देखें तो सीरीज रेजिस्टेंस दे रखा है 4 वोल्ट वाले डायोड के साथ में 100 ओम का। क्लियर? तो जब तुम इनपुट देते जाओगे तो शुरुआत में क्या होगा, 4 वोल्ट से पहले पहले ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव कर रहा होगा, तो इसमें तो करंट जाएगा नहीं। तो 4 वोल्ट से पहले पहले, before 4 volt, V is less than 4 volt, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो वी इन है वही आउटपुट में मिलता रहेगा लीनियरली। तो भाई वी इनपुट में जो है वो लीनियरली आउटपुट में मिलता रहेगा। ऐसा तो सब में 4 वोल्ट तक तो सब में लीनियर लीनियर दे रखा है। उसके बाद बात करें जैसे ही 4 वोल्ट पहुंचेगा तो यहाँ 0 यहाँ 4, तो ये ऑपरेट करने लग जाएगा, अब इसमें करंट आएगा। क्लियर? अब हम 4 से और बढ़ाएंगे, मान लो 5 तक चले गए, तो 5 की वजह से देखना तुम यहाँ इनपुट तो 5 लगा चुके हो, इनपुट तो यहाँ 5 लगा चुके हो, पर आउटपुट की अगर बात करूं तो 4 वोल्ट तो देखो इस पे ड्रॉप आएगा, साथ में इसमें करंट की वजह से कुछ ना कुछ I R भी आएगा, तो यहाँ आउटपुट जो है तुम्हारा कितना हो जाएगा, आउटपुट जो मिलने लगेगा वी आउटपुट वो हो जाएगा 4 वोल्ट प्लस I R. 4 volt से जैसे ही तुम बढ़ाओगे तो आउटपुट तुम्हें 4 वोल्ट प्लस I R मिलने लगेगा। अब जैसे 4 वोल्ट से और बढ़ाते जाओगे वोल्टेज को, 4 से मान लो तुम वोल्टेज को 6 से तक, 6 तक बढ़ाते हो, तो 4 से 6 तक बढ़ाते बढ़ाते इस वाली ब्रांच में आई बढ़ता रहेगा, तो आउटपुट भी बढ़ता रहेगा, कांस्टेंट नहीं होगा यहाँ पर। तो हम कह सकते हैं 4 के बाद भी बढ़ाना है उसे, तो ऐसा ग्राफ जो है केवल फर्स्ट में दे रखा है। एक बार जब 6 पे पहुंच जाएगा तब ये भी ऑपरेट करने लग जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा 6, यहाँ आ जाएगा 0। अब 6 से ज्यादा तुम अगर बढ़ाओगे तो ये क्या है, रेगुलेटर की तरह काम करेगा, 6 पे कांस्टेंट कर देगा। तो फर्स्ट जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर 75 की तरफ चलते हैं, देखें जरा।
क्या बोला है, a Young double slit experiment is produce is performing using monochromatic light of wavelength lambda. The intensity of light at point on the screen where the path difference is lambda is k unit. तो देखो जहाँ पाथ डिफरेंस इंटरफेरेंस में लैम्डा होता है वहाँ मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलती है, जिसकी वैल्यू हमें दे रखी है के यूनिट। अगर मैं दोनों स्लिट की इंटेंसिटी I not मान लूँ तो ये मिलती है फोर आई नॉट. क्लियर, किसी भी जनरल पोजीशन पे इंटेंसिटी मिलती है four I naught cos square phi by two, where phi is the phase difference. Clear है क्या? ठीक है, हमसे जो पूछा है वो क्या बोला है कि ये जो आई है ना वो हमें एन के बाई ट्वेल्व के टर्म्स में दे रखा है और ये है हमारे पास के, तो आई की वैल्यू आ गई के cos square phi by two. अब फाइव निकालना बस बेसिकली हमें, तो फाइव के लिए क्या बोला है इसने, the intensity of light at a point where path difference is lambda by six. दो पाथ डिफरेंस दे रखा है तो फेज डिफरेंस आ जाएगा two pi by lambda into delta x. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास पाई बाई थ्री मतलब सिक्सटी डिग्री। तो ये जब यहाँ रखोगे तो थर्टी हो जाएगा, कॉस थर्टी की वैल्यू रूट थ्री बाई टू, तो स्क्वायर करोगे तो थ्री बाई फोर के। अब इसने ऑप्शन हमें एन के बाई ट्वेल्व की फॉर्म में दे रखा तो ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो नाइन के बाई ट्वेल्व, तो ये एन की वैल्यू जो है वो यहाँ पर क्या रही होगी, नाइन रही होगी। क्लियर है क्या? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स की तरफ चलते हैं। सेवेंटी सिक्स में हमसे बोला है if lambda 1 and lambda 2 are the wavelengths of third number of Lyman and first member of Paschen series respectively, then the ratio of lambda 1 and lambda 2. ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव कि भाई थर्ड मेंबर ऑफ लाइमन, तो फर्स्ट मेंबर आएगा टू से वन, सेकंड आएगा थ्री से वन, थर्ड मेंबर आएगा फोर से वन। ये तो आ गया हमारा लैम्डा वन। आगे क्या बोला, first member of Paschen, Paschen मतलब थ्री में गिराना है तो फोर से थ्री, ये आ गया फर्स्ट मेंबर ऑफ पास्चन। इनका रेशो पूछा है तो देखो वन अपॉन लैम्डा वन की वैल्यू हम लिख सकते हैं R Z square one upon lower energy state का square minus one upon higher energy state का स्क्वायर। तो यहाँ से ये वैल्यू आ गई R Z square into fifteen by sixteen. ठीक है, लैम्डा टू के करस्पॉन्डिंग लिखें तो one upon lambda two equal to आ गया हमारे पास R Z square lower energy state का square minus higher energy state का स्क्वायर। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास seven upon nine into sixteen R Z square. हमसे lambda one by lambda two पूछा है तो ये इक्वेशन नंबर टू, ये इक्वेशन नंबर वन, तो इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड कर दो तो lambda one by lambda two आ जाएगा हमारे पास seven by nine into sixteen, R Z square तो चला जाएगा डिवाइड डिवीजन में, अपॉन फिफ्टीन बाई सिक्सटीन, फिफ्टीन से फिफ्टीन गया तो आ जाएगा सेवन अपॉन वन थर्टी फाइव। तो थर्ड ऑप्शन जो है जो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, question number seventy seven.
बोला है LED is constructed from gallium arsenic phosphorus semiconducting material. The energy gap of LED is 1.9 electron volt. Calculate the wavelength of light emitted and its colour. देखो एनर्जी दे रखी है, वेवलेंथ पूछा है, सीधा सीधा सा तुम रिजल्ट, रिलेशन निकाल सकते हो डायरेक्ट। एनर्जी की वैल्यू होती है 1240 इलेक्ट्रॉन वोल्ट अपॉन लैम्डा की वैल्यू नैनोमीटर में। तो यहाँ से रखते हैं, एनर्जी कितना दे रखा है हमें 1.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ से नैनोमीटर में आ जाएगी हमारे पास 652.6 नैनोमीटर। क्लियर। तो अप्रॉक्स जो वैल्यू है यहाँ पर देखो 654 नैनोमीटर। अब कलर की बात करें तो देखो विजिबल लाइट जो होती है ना, विजिबल लाइट के लिए अगर मैं बात करूं तो वहां पर अप्रॉक्स 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर तक, बेसिकली 7800 मतलब 780 नैनोमीटर तक ये हमारे पास क्या है, विजिबल लाइट होती है। अब इसकी अगर बात करूं तो ये रेड से जस्ट कम है। क्लियर, ये हमारे पास वॉयलेट के भी पास में नहीं है, रेड से थोड़ा सा कम है, रेड से थोड़ा सा जस्ट कम मतलब ऑरेंज कलर जो है इन ऑप्शन में से करेक्ट आंसर इसका होना चाहिए। तो 654 नैनोमीटर एंड ऑरेंज कलर ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, क्योंकि ये देखो विबग्योर होता है तो रेड से कम, तो रेड से कम यहाँ पर अब ब्लू तो नहीं है क्योंकि ब्लू तो वॉयलेट के पास हो गया, तो वहां तो 400 के पास आंसर आना चाहिए था। क्लियर, तो ये जो है हमारे पास ज्यादा पास जो वो 700 के मतलब ये ऑरेंज रहा होगा, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन 2 होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 78 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई, क्या बोला है, the fringe width of 6 mm was produced by two slits separated by 1 mm apart, the screen is placed 10 metre away, the wavelength of light is used. देखो बीटा दे रखा है आपको, फ्रिंज विड्थ लैम्डा पूछा है, तो बीटा का फॉर्मूला होता है हमारे पास lambda D by small D, तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी beta small D by capital D. Beta की वैल्यू है six into ten to the power minus three metre, separation जो है वो दे रखा वन एम एम मतलब ten to the power minus three, और डी स्क्रीन की डिस्टेंस दे रखी है हमें 10 मीटर। तो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू आ गई हमारे पास देखो six into ten to the power minus seven metre. अब हमें आंसर नैनोमीटर में पूछा है, एक्स नैनोमीटर, तो नैनोमीटर में अगर देखें तो इसको 600 से मल्टीपल डिवाइड कर दो तो ये बन जाएगा हमारे पास 600 hundred into ten to the power nine मतलब 600 नैनोमीटर, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी यहाँ 600। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 79। हाँ भाई, क्या बोला है, the value of power dissipated across the Zener diode having VZ equal to 15 volt connected in the circuit as on the figure. कि भाई डायोड में से हमें क्या निकालनी है, डायोड पे पावर डिसिपेशन निकालना है। तो देखो डायोड अगर ऑपरेट कर रहा है, डायोड अगर ऑपरेट कर रहा है तो हमारे पास उसमें वोल्टेज कितना आएगा, उस पर वोल्टेज कितना रहेगा, 15 वोल्ट। तो वी तो कांस्टेंट है, ऑपरेट करते टाइम वी जेड तो कांस्टेंट हो गया। इसमें से आई और निकाल लो, आई पता लगते ही क्या बोल दोगे, I into V power dissipation आ जाएगा। क्लियर। तो पहले तो हमें पता कैसे लगेगा कि ऑपरेट कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो पहले तो वो चेक करते हैं। तो आप ये मान लो कि भाई चेक करने का तरीका क्या है, आप मान लो कि ऑपरेट नहीं कर रहा, ऑपरेट नहीं कर रहा तो ऑपरेट सर्किट की तरह बिहेव करेगा, अगर ठीक है ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा। अब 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 इस जेनर डायोड के अक्रॉस जो वोल्टेज है ना वो 15 वोल्ट से कभी भी ज़्यादा नहीं हो सकता। क्लियर है क्या, 15 वोल्ट से ज़्यादा नहीं हो सकता अगर ये नॉर्मली कंडीशन में काम कर रहा है तो, हम इसका ब्रेकडाउन नहीं करवा रहे हैं तो। क्लियर, तो 15 वोल्ट से ज़्यादा नहीं हो सकता। तो इसको ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका क्या है कि आप इसको मान लो कि काम नहीं कर रहा, ओपन सर्किट मान लो और इस वाले टर्मिनल्स पे वोल्टेज कैलकुलेट कर लो। अगर वो बीजेड से ज़्यादा आ गया तो ऐसा तो हो नहीं सकता, मतलब पक्का ऑपरेट करेगा। अगर बीजेड से कम आएगा तो ये ऑपरेट नहीं करेगा। तो चेक करते हैं जरा, मान लो ओपन सर्किट है तो ये वाले टर्मिनल्स पे पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा हमारे पास वोल्टेज डिवाइड रूल से 90 अपॉन 125 इंटू ट्वेंटी टू, तो ये वैल्यू देखो जरा कितनी आएगी, ऊपर नीचे में 2 से मल्टीपल कर दूं तो ये बन जाएगा 90 इंटू फोर्टी फोर अपॉन ये हो जाएगा 250, जीरो से जीरो गया, ये गया 376 बाई ट्वेंटी फाइव, तो ये वैल्यू आएगी हमारे पास बारह पॉइंट समथिंग, सॉरी पंद्रह पॉइंट समथिंग। अब इसने दे रखा है बीजेड एग्जैक्टली 15 वोल्ट है और यहाँ 15 पॉइंट समथिंग आ रहा है, मतलब ज़्यादा आ गया, 15 पॉइंट समथिंग मतलब ज़्यादा आ गया, मतलब ये पक्का ऑपरेट करेगा। तो इतना तो हमें पता लग चुका है कि ऑपरेट करेगा। अब देखते हैं, अब ऑपरेट कर रहा है तो यहाँ पर जीरो, यहाँ 15 वोल्ट, ये तो फिक्स हो गया। इसमें से करंट कितना जाएगा, इसमें से करंट जाएगा हमारे पास पंद्रह बटे नाइन्टी एम्पियर, मतलब ये आ गया हमारे पास एक बटे चार एम्पियर। यहाँ अगर देखें तो यहाँ 22 वोल्ट, यहाँ पर 15, तो इसमें से करंट कितना जाएगा टोटल, तो ये जाएगा 22 माइनस पंद्रह मतलब सात बटे रेजिस्टेंस पैंतीस, तो एक बटे पाँच एम्पियर। एक बटे पाँच इसमें से आया, एक बटे चार इसमें गया, तो इसमें कितना जाएगा, आई जीनर डायोड की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास एक बटे पाँच, उल्टा कर दिया कि हमने, जाएगा बाईस माइनस पंद्रह, ये हो जाएगा सात बटे पैंतीस, तो आ जाएगा एक बटे पाँच। ओके, उधर कितना गया पंद्रह बटे नब्बे, वन बाई सिक्स आएगा ना, तो one by five minus one by six, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास वन अपॉन थर्टी एम्पियर। तो जीनर डायोड में जो करंट है वो वन बाई थर्टी एम्पियर जाएगा, तो इसमें पावर डेसिपेशन कितना हो जाएगा, I Z into V Z, तो ये आ गया one by thirty into fifteen मतलब पॉइंट फाइव वॉट, या बोल दो five into ten to the power minus one watt. इसने जो आंसर पूछा है, जो बोल रखा है x into ten to the power minus one watt के फॉर्म में, तो एक्स की वैल्यू अपन साफ साफ देख सकते हैं कितनी रही होगी, फाइव रही होगी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 80 देखें जरा क्या था, बोला है the first three spectral lines of hydrogen atom in Balmer series. तो देखो बामर सीरीज की अगर बात करें तो n equal to one two three four five, Balmer मतलब टू में ट्रांजिशन कराना है, तो इसकी फर्स्ट लाइन हो जाएगी हमारे पास ये लैम्डा वन, सेकंड हो जाएगी ये लैम्डा टू और थर्ड हो जाएगी फाइव से टू में लैम्डा थ्री। इसने बोला है बोर एटॉमिक मॉडल अगर वैलिड है तो लैम्डा वन बाई लैम्डा थ्री का रेशियो पूछा है। तो देखो लैम्डा वन की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, वन अपॉन लैम्डा आ जाएगा आर हाइड्रोजन है इसलिए जेड स्क्वायर की value one, one upon lower energy state का square minus one upon higher energy state का स्क्वायर। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास five by thirty six R. Clear. इसी तरह से लैम्डा थ्री की बात करें तो लैम्डा थ्री की वैल्यू आ जाएगी R Z square one upon lower energy state का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फाइव। तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास lambda one upon lambda three की value twenty one R by hundred. ठीक है, हमें निकालना lambda one by lambda three, तो इस इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड कर दो तो ये वैल्यू आ जाएगी lambda one by lambda three, तो twenty one by hundred upon five by thirty six, तो ये वैल्यू आ गई twenty one into thirty six by five hundred, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव वन टू। ठीक है, ये रेशो आ जाएगा। अब रेशो जो इसने दे रखा है x into ten to the power minus one में दे रखा है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ fifty one point fifteen point one two ten to the power minus one. तो देखो एक्स की जो वैल्यू फिफ्टीन पॉइंट वन टू हो गई। ठीक है, तो एक्स का हमें नियरेस्ट इंटीजर में आंसर देना है तो फिफ्टीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटी वन। हाँ भाई एटी वन देखें जरा, सेमीकंडक्टर लॉजिक सर्किट से क्वेश्चन हमारे पास बोला है इसमें in the logic in the logic circuit shown in the figure if input A and B are zero and one respectively the output at Y will be X। Output की वैल्यू पूछी है, इनपुट की वैल्यू है जीरो और वन, तो ये जीरो यहाँ पे जीरो पहुंचा, जीरो जीरो का बार यहाँ वन पहुंचा, ये वन जीरो जीरो पहुंचा, जीरो का बार यहाँ पर वन पहुंचा। ये हमारे पास नॉर गेट है, जोड़ के फिर बार लगाएगा तो zero plus one one, one का बार जीरो। ये हमारे पास नैंड गेट है, मल्टीप्लाई करके बार लगाएगा तो one into zero zero, zero का बार वन। अब ये हमारे पास कौन सा गेट हो गया, ये भाई ये हमारे पास हो गया एंड गेट। एंड गेट क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा तो जीरो इंटू वन जीरो, तो आउटपुट जो है इसका वो जीरो मिल जाएगा हमें। क्लियर है क्या? तो एक्स की वैल्यू जीरो आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई 82 देखें जरा क्या बोला है, a 5 volt battery is connected the across the point X and Y. X और वाई के अक्रॉस हमने 5 वोल्ट की बैटरी लगाई है। Assume D1 and D1 to D1 and D2 to be normal silicon diode. Clear? अब नॉर्मल सिलिकॉन डायोड जो है हमारे पास, उस पे जो वोल्टेज ड्रॉप जो देखने को मिलता है वो हमें देखने को मिलता है कितने का, 0.7 वोल्ट का। क्लियर है क्या?
Find the current supplied by the battery if the positive terminal of the battery is connected to point X। तो देखो हमने बैटरी को ऐसे कनेक्ट किया है यूं, ठीक है, और ये 5 वोल्ट की बैटरी, तो यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ फाइव, फाइव, फाइव। हम साफ साफ देख सकते हैं ये एक तरह से डी टू जो है वो रिवर्स बायस में आ गया, तो इसका तो काम खत्म, केवल फॉरवर्ड बायस वाला ये बचा। तो इस पे भी ड्रॉप कितने का देखने को मिलेगा, सिलिकॉन डायोड है तो हमारे पास 0.7 वोल्ट का, तो यहाँ पर जीरो, यहाँ फाइव, तो यहाँ वोल्टेज हो जाएगा हमारे पास 4.3, ठीक है। तो हमसे क्या पूछा है, बैटरी द्वारा प्रवाहित धारा, तो इसमें से आने वाली करंट कितनी हो जाएगी, आई की वैल्यू आ जाएगी पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस, तो 0.43 एम्पियर। थर्ड ऑप्शन जो है वो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83 की तरफ चलते हैं। 83 में देखें जरा, इंटरफेरेंस का क्वेश्चन है, बोला है two current light sources having intensity in the ratio two x produces interference pattern then the ratio of I max minus I minimum upon I max plus I minimum. तो देखो I one ratio I two की वैल्यू हमें दे रखी है इसने टू एक्स और I max minus I minimum. I max की बात करूं तो ये वैल्यू होती है under root I one plus under root I two का होल स्क्वायर माइनस आई मिनिमम की वैल्यू होती है under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर अपॉन, जस्ट प्लस करना है इसको, तो root I one plus root I two का whole square plus root I one minus root I two का होल स्क्वायर, ये रेशो पूछा है। तो इसमें ऊपर नीचे रूट आई टू से डिवाइड कर दें, अंदर इसमें भी रूट आई टू से, इसमें भी रूट आई टू से, सब में डिवाइड कर दो ऊपर नीचे, तो ये बन जाएगा हमारे पास under root I one by I two plus one का whole square minus under root I one by I two minus one का whole square upon under root I one by I two plus one का whole square plus under root I one by I two minus one का होल स्क्वायर। अब देखो I one by I two की वैल्यू हम ऑलरेडी पता है कितनी है, टू एक्स, तो रख दो जरा यहाँ, तो ये बन जाएगा हमारे पास root two x plus one का whole square minus root two x root के अंदर एक्स माइनस वन का whole square upon root two x plus one का whole square plus root two x minus one का होल स्क्वायर। यहाँ से देखें तो ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, तो यहाँ से A square B B square वाली टर्म तो कैंसिल हो जाएंगी, तो यहाँ बचेगा हमारे पास, यहाँ बचेगा टू रूट टू एक्स, यहाँ पर भी टू रूट टू एक्स, तो यहाँ बच जाएगा total four root two x तो बच जाएगा ऊपर, नीचे बच जाएगा हमारे पास minus two x, A B वाली टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ बच जाएगा टू एक्स, यहाँ से भी टू एक्स, तो four x, one plus one two, तो आंसर आएगा हमारे पास two root two x upon two x plus one, ये रेशो आएगा। तो two root two x upon two x plus one, third option जो है वो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेसिकली ये करना था, बाकी आगे कैलकुलेशन है केवल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84 की तरफ चलते हैं।
हाँ भाई 84 में क्या बोला है, match the list one with list second, कि भाई कौन सी चीज क्या करती है। तो देखो रेक्टिफायर का काम क्या है, रेक्टिफायर का काम क्या है, हमारे पास ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, तो use to convert AC voltage into DC voltage, तो इसमें तो आ जाएगा हमारे पास सेकंड, क्लियर। तो पहले तो आ जाएगा सेकंड। उसके बाद बात करें स्थायी कारक स्टेबलाइजर, ये वोल्टेज को रेगुलेट करता है, कौन सा बनाता है आउटपुट पे, तो यूज फॉर इधर for stepping up no, use to remove ripples no, use for constant output, बिल्कुल सही है, फोर्थ आ जाएगा फिर सेकंड में। उसके बाद ट्रांसफार्मर क्या करता है, ये हमारे पास स्टेप अप या स्टेप डाउन कराने के काम आता है, तो हमारे पास स्टेपिंग अप और स्टेपिंग डाउन, तो फर्स्ट आ जाएगा। उसके बाद बात करें फिल्टर, फिल्टर क्या करता है, जो भी हमारे पास सिग्नल है उसमें से क्या करता है, रिपल्स को दूर करता है, तो ये हमारे पास हो जाएगा थर्ड। तो ऐसा ऑप्शन देखते हैं इसमें ये सीक्वेंस हो, second four first third, second four first third, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 85 की तरफ चलते हैं। 85 में क्या बोला देखना, बोला है consider the diffraction pattern obtained from the sunlight incident on a pin hole of diameter 0.1 micrometer की ये हमारे पास एक पिन होल है, इसका डायमीटर हमें ए दे रखा है, ठीक है, इससे डिफ्रैक्शन पैटर्न बनेगा। तो सेंट्रल मैक्सिमा जो है उसके लिए अगर मैं एंगुलर विड्थ की बात करूं तो वो आएगी टू लैम्बडा अपॉन ए, ठीक है, ओके। आगे क्या बोला है, if the diameter of the pinhole is slightly increase it will affect the diffraction pattern such that. तो देखो जैसे इसका डायमीटर इंक्रीज होगा, मतलब ए इंक्रीज होगा, तो ये थीटा तो हो गया डिक्रीज, मतलब सेंट्रल मैक्सिमा जो है हमारे पास उसकी साइज जो है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। एक चीज तो क्लियर है भाई कि साइज जो है वो डिक्रीज हो जाएगी, क्लियर। सेंट्रल मैक्सिमा नहीं, बाकी के लिए भी क्या होता है लैम्बडा अपॉन ए, तो उनके लिए भी एंगुलर विड्थ डिक्रीज होती जाएगी, तो ओवरऑल जो हमारे पास डिफ्रैक्शन पैटर्न जो है वो थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, साइज डिक्रीज हो जाएगी। इंटेंसिटी की बात करें तो देखो साइज अगर इंक्रीज करोगे तो पहले लाइट कम आ रही थी, अब साइज इंक्रीज हो जाएगी तो ज़्यादा लाइट आएगी, तो इंटेंसिटी तो नो डाउट इंक्रीज होगी। तो हम कह सकते हैं size decreases but intensity increase, तो ऐसा जो है हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन है, तो फर्स्ट यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 86। देखें जरा 86 में हमसे क्या बोला है, the extrinsic semiconductor when doping level is increases, तो इफेक्ट पूछा फर्मी लेवल पर। तो देखो फर्मी लेवल होता है क्या है कि जीरो केल्विन पे अगर अपन बात करें किसी भी सेमीकंडक्टर में, ठीक है, तो जीरो केल्विन केल्विन पर बैलेंस बैंड ये हो गया कंडक्शन बैंड, तो जीरो केल्विन पर बैलेंस बैंड का वो एनर्जी लेवल जहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन सबसे ऊपर ही ऊपर मिलेगा, क्लियर। तो जीरो केल्विन पे बैलेंस बैंड का वो एनर्जी लेवल जहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा, उसी को फर्मी लेवल कहते हैं। ये डिफाइन जीरो केल्विन पे होता है, बट यहाँ उसने एक तरह से बोल दिया कि इसको अगर हम एक एनर्जी लेवल की तरह माने तो आप बताओ हमारे पास डोपिंग का, टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो सबकी बात कर लेते हैं। तो देखो ये तो है जीरो केल्विन पे, जैसे जैसे रूम टेम्परेचर पे आएंगे तो यहाँ से कुछ इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएंगे। तो प्योर सेमीकंडक्टर में या बोल दो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में क्या होता है, जितने बैलेंस बैंड में हमारे पास होल्स होंगे उतने ही हमारे पास कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब एन ई की वैल्यू इक्वल होगी एन एच के इक्वल, जिसकी वजह से हम बोल सकते हैं। और ठीक है, साथ में अगर बात करें तो ये इलेक्ट्रॉन होल ऐसा नहीं है कि भाई बन गए तो बन गए, ये आपस में रिकॉम्बिनेशन होते हैं। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ आएगा, कंबाइन होगा, ठीक है, फिर इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएगा। तो इस तरह से जितना ऊपर इलेक्ट्रॉन है उतना ही वो नीचे घूम रहा होगा। तो ऑन एन एवरेज हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जो है वो एकदम मिड में है यहाँ पर। ये हमारा नॉर्मल कंडीशन में प्योर वाले सेमीकंडक्टर का फर्मी एनर्जी लेवल बोल सकते हैं। अब बोला है कि इसमें अगर डोपिंग कर दें, तो अगर मान लो मैं इसमें ट्राईवैलेंट की डोपिंग कर दूं, मतलब पी टाइप का बना दूं, तो यहाँ होल ज़्यादा हो जाएंगे, होल ज़्यादा हो जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन जो है कंबाइन तो होंगे, बट अट्रैक्शन की वजह से मान सकते हो, या फिर अपन कह सकते हैं होल ज़्यादा तो यहीं पे होल आया, ठीक है, होल इलेक्ट्रॉन आया यहाँ कंबाइन हो गया, यहाँ से फिर इलेक्ट्रॉन जाने लगेगा तो यहीं पे कंबाइन होने की चांस उसके ज़्यादा रहेंगे क्योंकि होल बढ़ जाएंगे पी टाइप में। तो इलेक्ट्रॉन के ज़्यादा पाए जाने की प्रोबेबिलिटी है वो इन्हीं होल के आसपास होगी। तो मैं कह सकता हूँ प्योर के कंपेरिजन में ये वाला जो लेवल ना पाए जाने की प्रायिकता वाला, जो पाए जाने की प्रोबेबिलिटी वाला जो है वो थोड़ा सा नीचे आ जाएगा पी टाइप में। क्लियर? तो पी टाइप में तो ये डिक्रीज हो जाएगा। अगर एन टाइप की बात करूँ तो हमारे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गए, तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जो हैं वो हमारे पास कंडक्शन बैंड में ज़्यादा मिलने की प्रोबेबिलिटी रहेगी, ना कि बीच में, ऑन एन एवरेज बोल सकते हैं हम। तो वहाँ पर जो प्रोबेबिलिटी लेवल जो है वो इससे थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं पी टाइप में तो डिक्रीज हो जाएगा, एन टाइप में इंक्रीज हो जाएगा। ऑप्शन देखते हैं जरा, Fermi level of P and N type both affected, both will not be affected, ये तो गलत हो गया। Fermi level of P type semiconductor will go downward, P का डाउनवर्ड जाएगा and N type will go upward, बिल्कुल सही बात है। तो सेकंड ही हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 87 की तरफ चलते हैं, देखें जरा क्या बोला इसमें, the truth table for the following logic circuit है। तो निकालते हैं जरा क्या होगा। पहले तो सिग्नल, तो यहाँ ए आया, यहाँ ए, ए बार, यहाँ पहुंच गया ए बार, ये बी आया, यहाँ से बी, बी बार, इसने मल्टीप्लाई कर दिया एंड गेट ने ए बी बार, ये बन गया ए बार बी, ये हमारे पास आ गया नॉर गेट। तो पहले तो ऐड करेगा उसके बाद बार लगाएगा। तुम साफ साफ देख सकते हो ये एक्सोर गेट है, इसके ऊपर बार, मतलब ये एक्स नॉर गेट बन गया। अब चाहो तो इसके लिए एक एक करके टेबल बना लो, बनना याद होना चाहिए रिजल्ट की। देखो भाई एक्सोर गेट क्या करता है, एक्सोर गेट हमारे पास तब आउटपुट हाई देता है जब दोनों डिफरेंट हो, जीरो वन या one zero. X NOR gate इसका उल्टा करता है, ये तब हाई देता है जब दोनों सेम हो, तो जीरो जीरो और वन वन पे हाई आएगा, बाकी पे जीरो आएगा। तो ऐसे ट्रूथ टेबल देखो, जहां जीरो जीरो और वन वन पे हाई आ रहा हो तो जीरो जीरो और वन वन पे हाई यहाँ पर आ रहा है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, यही एक्स नॉर गेट की टेबल हो जाएगी। तुम चाहो तो ये टेबल ड्रॉ भी कर सकते हो, उससे भी आ जाएगा आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 88 की तरफ चलते हैं।
हाँ भाई 88 में क्या बोला है, बोला है which level of the single ionized carbon has the same energy level as the ground state of hydrogen. कि भाई कार्बन प्लस का जो हमारे पास वो लेवल बताना एन, उसकी इतनी एनर्जी है जितनी हाइड्रोजन की ग्राउंड स्टेट में होती है। तो देखो पहली बात तो कहूँ कि जो हमारे पास बोर मॉडल जो है वो सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के लिए वैलिड है, इसके लिए वैलिड नहीं होना चाहिए, ठीक है। बट क्वेश्चन दे दिया है तो हमको मानना पड़ेगा कि यहाँ पर वैलिड है, तो इसके हिसाब से हम इस क्वेश्चन को डील करेंगे। तो देखो एंथ स्टेट में क्या लिखेंगे, एनर्जी लिखेंगे 13.6 Z square upon N square, ये वैल्यू है 13.6 के इक्वल, क्लियर। तो 13.6 से 13.6 गया, ठीक है। जेड की वैल्यू हमें पता ही है 6, तो एन की वैल्यू हो जाएगी 6, मतलब कार्बन का वो सिक्स ऑर्बिट रहा होगा, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई 87 में हमसे क्या बोला है, बोला Zener breakdown occurs in PN junction having PN and both. देखो डोपिंग और डिप्लेशन लेयर के बारे में बात की है। तो देखो जीनर और हमारे पास एवलैंक ब्रेकडाउन दो टाइप के होते हैं। तो जीनर और एवलैंक में डिफरेंस क्या है, एवलैंक में जो हम जो डोपिंग करते हैं वो हमारे पास क्या होती है, मॉडरेट होती है, कम होती है, जिसकी वजह से वहां डिप्लेशन लेयर की थिकनेस ज्यादा होती है, क्लियर। लेकिन, लेकिन हमारे पास क्या होता है, जीनर डायोड में क्या होता है, जीनर ब्रेकडाउन में क्या होता है, वहां पर हम डोपिंग तो करते हैं वेरी हाई, और वेरी हाई डोपिंग की वजह से इतने ज्यादा हाई हैवीली डोपिंग होती है कि जो इलेक्ट्रॉन होल्स होते हैं वो तुरंत वहीं पे कंबाइन होके एक हैवी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस कर लेते हैं, क्लियर। तो इसमें क्या होता है, डोपिंग तो अच्छी खासी होती है, बट जो थिकनेस जो आती है वो हमारे पास बहुत कम आती है। कैसे होता है देखना कि भैया हमने बहुत ज्यादा हैवी डोपिंग कर दिया, हैवी डोपिंग करने की वजह से यहाँ पर डिप्लेशन लेयर जो है वो हमारे पास तुरंत बन गई, इतनी ज्यादा कंसंट्रेशन तुरंत यहाँ बन गई। अब ये तुरंत डिप्लेशन लेयर जब इतनी पास में बनी है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की अगर बात करें तो देखो V upon D से D की वैल्यू जो है वो इतनी कम है यहाँ पर कि इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी हाई हो जाता है। तो यहाँ पर ब्रेकडाउन जो देखने को मिलता है वो हाई इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से देखने को मिलता है और एवलैंक के कंपैरिजन में कम वोल्टेज पे भी मिल जाता है। खैर हमसे इसमें यह पूछा है कि भाई डोपिंग और चौड़ाई के बारे में बताना है कि भाई जो हमारे पास डिप्लेशन लेयर है उसकी थिकनेस क्या होगी, तो हम कह सकते हैं डोपिंग हाई और डिप्लेशन लेयर की थिकनेस कम होनी चाहिए। प्योर थ्योरेटिकल क्वेश्चन हो जाएगा ये। तो बोल दिया heavily doping and have narrow depletion layer, second option इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 90 की तरफ चलते हैं। अब 90 में क्या बोला है, according to Bohr atom model in which of the following transition will have the frequency be maximum. तो देखो एनर्जी उसमें मैक्सिमम, जिसमें फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होगी उसके लिए एनर्जी भी मैक्सिमम होगी, E equal to H F से। तो आप वो देख लो जिसमें एनर्जी मैक्सिमम है। तो ट्रांजिशन की बात करते हैं तो हाइड्रोजन के लिए देखो सबसे ज्यादा एनर्जी होती है हमारे पास, देखो ये एन इक्वल टू वन हो गया, फिर टू, फिर ये एनर्जी लेवल्स पास पास आते जाते हैं, थ्री फोर फाइव। अब देखना टू से वन में जाएंगे तो यहाँ टेन पॉइंट टू का हमें क्या देखने को मिलेगा, एनर्जी ट्रांजिशन, अच्छी खासी एनर्जी। फोर से थ्री में कम एनर्जी मिलेगी। हमें क्या चाहिए, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, मतलब ई बी मैक्सिमम चाहिए अपन को। तो, तो हमारे पास देखो फोर से थ्री वाला तो वैसे टू से इससे कम हो गया, टू से वन के कंपेरिजन में फोर से थ्री वाला तो वैसे ही खत्म हो गया, फाइव से फोर की बात करें तो और भी कम हो गया, थ्री से टू की बात करें ये भी और कम है, तो मैं कह सकता हूँ सबसे ज़्यादा टू से वन में मिल रहा है, तो यही फ्रीक्वेंसी सबसे हाईएस्ट होगी। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन की बात करते हैं, देखिए जरा क्या बोला है इसमें, given below the two statement, अपने को पता लगाना है भाई कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो फर्स्ट में बोला है PN junction diodes can be used to function as transistor simply by connecting two diodes back to back which acts as the base terminal. तो देखो पीएन जंक्शन में होता है क्या है, पीएन जंक्शन में हम क्या करते हैं, सॉरी ये ट्रांजिस्टर में क्या होता है, पीएनपी या एनपीएन टाइप का होता है, पीएनपी या एनपीएन टाइप का, क्लियर। या हमारे पास ये दो डिप्लेशन लेयर रीजन होते हैं और थ्री टर्मिनल्स होते हैं। अगर मैं दो डायोड बैक टू बैक जोड़ूंगा तो पी एन पी एन, तो एक तो यहाँ पर थ्री डिप्लेशन लेयर्स हो जाएंगी, क्लियर। टर्मिनल्स की बात करें तो देखो एक दो, यहाँ पर मोर देन थ्री टर्मिनल्स हो जाएंगे, तो डेफिनेटली ये ट्रांजिस्टर नहीं बना है, तो फर्स्ट तो पहले ही रॉन्ग हो गया। आगे बोला in the steady state of transistor the amplification factor beta indicates the ratio of collector current to the base current, तो बीटा की डेफिनेशन है आईसी अपॉन आई बी, बिल्कुल सही बात है। तो हम कह सकते हैं फर्स्ट तो हमारे पास रॉन्ग है, सेकंड करेक्ट। तो ऑप्शन देखते हैं, statement one is false but second is true, तो फर्स्ट ही हमारे पास क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, फर्स्ट रॉन्ग सेकंड ट्रू, ठीक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू की तरफ चलते हैं, देखें जरा नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ भाई, बोला है इसमें above logic circuit is equivalent to, देखना है कि इसका आउटपुट है किसके इक्विवेलेंट। तो यहाँ देखते हैं ये ए आया, ये बी बार हो गया, इसने इनको ऐड कर दिया ए बी बार, इस पर नॉट लगाना है तो ए बी बार का नॉट, तो सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा ए बार ए डबल बार, मतलब ए बार बी। ऐसा आउटपुट किसमें मिल रहा है वो देखना है। तो यहाँ देखो ए, यहाँ आ गया बी बार, तो ये क्या देगा हमें, पहले मल्टीपल कराएगा फिर बार लगाएगा, तो ये बन जाएगा ए बार प्लस बी, ये तो नहीं मिला। यहाँ बात करते हैं तो ए बार बी, ये क्या करेगा, मल्टीप्लाई करवा देगा ए बार बी, तो यही मिल गया, सेकंड करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री की तरफ चलते हैं। बोला है in the source of light use in Young double slit experiment is change from red to violet. Red to violet का मतलब ये है कि आप लैम्बडा जो है ना वो डिक्रीज कर रहे हो। तो देखो लैम्बडा डिक्रीज करने पे क्या फर्क पड़ेगा, the fringes will become brighter, तो इंटेंसिटी जो है जो हर फ्रिंज की वो फोर आई होगी। क्लियर है क्या? तो हम साफ साफ कह सकते हैं लैम्बडा डिक्रीज होने से कोई फायदा नहीं पड़ने वाला, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला वहाँ।
ठीक है। Consecutive fringes lines will come closer, तो देखो दो कॉन्जिक्यूटिव फ्रिंजेस के बीच में हमारे पास डिफरेंस होता है, फेज डिफरेंस होता है lambda D by small D. तो अगर लैम्बडा डिक्रीज होगा तो नो डाउट बीटा डिक्रीज होगा, वो पास पास आ जाएंगे, तो बिल्कुल सही बात है। The central bright fringe will become a dark fringe, no, central bright bright ही रहेगा, क्योंकि चाहे लैम्बडा कितना ही लो, दोनों तरफ से सिमेट्री से पाथ डिफरेंस जीरो, फेज डिफरेंस जीरो, मैक्सिमम वही आएगा। The intensity of minima will increase, ये भी नहीं है क्योंकि एम्पलीट्यूड वही सेम है। अरे भाई इंटेंसिटी मैक्सिमम कैसे आएगी, इंटेंसिटी डिपेंड करती है एम्पलीट्यूड पे। अब तुमने लैम्बडा चेंज किया है, उससे उसकी एम्पलीट्यूड थोड़ी ना चेंज होने वाला है। क्लियर है कि एम्पलीट्यूड वही है तो मैक्सिमम इंटेंसिटी भी वही है, मिनिमम इंटेंसिटी भी वही रहेगी। क्लियर, तो सेकंड केवल करेक्ट आंसर रहेगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 94 की तरफ चलते हैं। 94 में क्या रिलेशन पूछा है, बोला है अल्फा और बीटा में रिलेशन बताना है। अल्फा और बीटा हमारे पास सिंपल जो ट्रांजिस्टर के हमारे पास करंट गेन होते हैं वो है। तो देखो क्या है हमारे पास रिलेशन है, आई ई की वैल्यू होती है आई सी प्लस आई बी, ठीक है। तो इसको क्या करें अपन, आई सी से डिवाइड कर देते तो ये बन जाएगा हमारे पास, हम्म, आई सी से डिवाइड करते ये बन जाएगा I E upon I C equal to one plus I B upon I C. अब देखो अल्फा की वैल्यू क्या होती है, ये होता है I C upon I E, beta होता है हमारे पास आई सी अपॉन आई बी। तो रिलेशन देखते हैं तो आई सी अपॉन आई ये है हमारे पास one upon alpha equal to one plus ये हमारे पास वन अपॉन बीटा। हमें अल्फा की वैल्यू निकालनी है तो अल्फा आ गया beta upon beta plus one, तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। वैसे स्टैंडर्ड रिजल्ट है, याद होने चाहिए हमको। वैसे आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 95। हाँ भाई, बोला है the typical output characteristic curve of a transistor working in common emitter configuration is shown below. ठीक है, the approx value of current gain. तो कॉमन एमिटर में करंट गेन की वैल्यू होती है हमारे पास, देखो करंट वेरिएबल दे रखे हैं आईसी और आईबी, तो ये होता है delta IC upon delta IB. Approx value निकालनी है तो देखो यहाँ से किसी भी रीजन में अगर हम बात करें तो हर जगह सिमेट्रिक सिमेट्रिक है। तो यहाँ अगर देखो इस रीजन में तो आईसी की वैल्यू जो है वो टू मिली एम्पियर से चेंज हुई है, तो चेंज आ गया हमारे पास two into ten to the power minus three ampere. IB की बात करें इसके करस्पॉन्डिंग तो हमारे पास कितना चेंज हुई है, टेन माइक्रो एम्पियर, तो ये आ गया ten into ten to the power minus six, तो इसको बोल सकते हैं ten to the power minus five. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास टू हंड्रेड, तो यहाँ बीटा की वैल्यू कितनी रही होगी, टू हंड्रेड रही होगी। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, नाइन्टी सिक्स में क्या बोला है, in Young double slit experiment slits are separated by a gap of zero point five M M. तो स्लिट्स के बीच की हमें डिस्टेंस दे रखी है, Small d equal to 0.5 mm। आगे बोला है and the screen is placed at a distance of 0.5 metre. तो डिस्टेंस जो है स्लिट की और स्क्रीन की बीच की वो हमें 0.5 मीटर दे रखी है। The distance between the first and the third bright fringes form when the slit are illuminated by a monochromatic light of lambda भी दे दिया, वो पूछा है हमें। तो देखो यहां से सेंट्रल से फर्स्ट मैक्सिमा और थर्ड मैक्सिमा के बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, 2 बीटा। ये पूछिए तो देखो 2 बीटा की वैल्यू निकालनी, तो 2 इंटू बीटा होता है लैम्बडा डी बाई डी, रख दो वैल्यू 2 इंटू लैम्बडा की वैल्यू हमें दे रखी है 5890 into ten to the power minus ten, D की वैल्यू 0.5 मीटर मतलब one by two metre, small D की वैल्यू 0.5 एम मतलब one by two into ten to the power minus three. तो इससे तो ये गया, ये वैल्यू आ गई हमारे पास 0 11780 into ten to the power minus seven, या बोल सकते हो one one seven eight into ten to the power minus six metre, इतनी डिस्टेंस रही होगी। क्लियर है क्या? आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 97 की तरफ। 97 में क्या बोला है? बोला है an NPN transistor operates as a common emitter configuration, ठीक है, common emitter amplifier with a power gain of ten to the power six. तो देखो पावर गेन एपी की वैल्यू हम लिख सकते हैं करंट गेन बीटा का square into resistance gain A R, ठीक है, ए आर होता है R output upon R input. तो इनपुट रेजिस्टेंस दे रखा है 100 ओम, आउटपुट दे रखा है 10 किलो ओम, तो common emitter current gain beta की वैल्यू पूछी है। तो देखो एपी दे रखा है ten to the power six, beta हमको निकालना है, ए आर की वैल्यू हो जाएगी आउटपुट मतलब ten to the power four upon input मतलब टेन टू the power two. तो यहाँ से अगर देखो तो यहाँ से ये आ जाएगा ten to the power two, hundred answer आ जाएगा हमारे पास बीटा का। तो करेक्ट आंसर बीटा की वैल्यू 100 हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 98। अब भाई 98 में क्या बोला है, draw the output signal Y in the combination of gates, कि ये गेट्स दे रखे हैं, इसके करस्पॉन्डिंग हमें आउटपुट, आउटपुट निकालना है, किस तरह की पल्स आएगी। तो पहले तो देखो ये नैंड गेट पे कॉमन इनपुट दिया है तो ये तो एंड not gate की तरह बिहेव करेगा। यहाँ आ गया बी, ये ऐड करा देगा और गेट तो A plus B, not gate बाहर लगा देगा तो ए बार प्लस बी का होल बार, तो ये बन गया A double bar into B bar मतलब ए इंटू बी बार। इसके करस्पॉन्डिंग अगर ट्रुथ टेबल बनाई जाए तो कैसी आएगी, देखो ए बी वाई, ठीक है, तो 0 1 Zero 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 one one zero one one, zero zero पे बात करें, जहां ए जीरो वहां तो जीरो मिलेगा ही। अब देखो वन की बात करते हैं तो ए की वैल्यू वन, जीरो यहाँ रखेंगे, बी की जीरो का बार one, one into one one आ जाएगा। बी की वैल्यू यहाँ वन रखोगे, वन का बार जीरो तो ये जीरो आ जाएगा। तो ये वाला आउटपुट केवल तब हाई आने वाला है जब ए तो वन हो और बी जीरो, बाकी हमेशा जीरो ही रहेगा। तो देखो ए की वैल्यू वन और बी की वैल्यू जीरो चाहिए, तो यहाँ पर ये क्या है वन, ये वैल्यू जीरो तो यहाँ हाई मिलेगा। तो देखो जरा शुरुआत में हाई मिला का, यहाँ तो नहीं मिला, यहाँ नहीं मिला, यहाँ नहीं मिला, यही बच गया फोर्थ करेक्ट आंसर, आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 99 की तरफ। 99 में बोला in a Young double slit experiment the width of one of the slit is 3 times the other slit. एक स्लिट की विड्थ जो है दूसरे से 3 टाइम्स है। The amplitude of the light coming from a slit is proportional to the slit width. कि एम्पलीट्यूड जो है वो स्लिट की विड्थ के प्रोपोर्शनल है, तो हम कह सकते हैं जो स्लिट्स का रेशो हो जाएगा वही एम्पलीट्यूड का रेशो आ जाएगा। यहाँ से A one by ratio two की आ जाएगी थ्री रेशो वन। तो इंटेंसिटी का रेशो क्या होता है, इंटेंसिटी होती है ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, तो इसका रेशो आ जाएगा नाइन रेशो वन। हमसे पूछा क्या है, find the ratio of maximum to the minimum intensity. तो I max upon I minimum का रेशो हमसे यहाँ पर पूछा है। तो I max की वैल्यू होती है हमारे पास under root I one plus under root I two का होल स्क्वायर। आई मिनिमम की वैल्यू होती है under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। इसको ऊपर नीचे अंदर रूट आई टू से डिवाइड करते हैं तो ये बन जाएगा हमारे पास under root I one by under root I two plus one under root I one upon under root I two minus one का होल स्क्वायर। तो रखते हैं value I one by I two की वैल्यू नाइन पता ही है, तो इसका रूट हो जाएगा थ्री, तो three plus one upon three minus one का होल स्क्वायर, तो फोर बाई टू मतलब टू का whole square, four ratio one, third option जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की तरफ चलते हैं। तो देखा जरा हंड्रेड में क्या बोला है, बोला in the given figure the energy levels of hydrogen atom have been shown along with their, uh, with some transition mark A B C D E. The transition A B and C respectively represent. A B और C के बारे में बताना है। तो देखो A और B, तो A B और C को देखते हैं। तो A क्या है, A का मतलब है इन्फिनिटी से वन में आना, इन्फिनिटी से वन में आना, तो ये कौन सा हो जाएगा हमारे पास, ये तो लाइमन जो सीरीज है उसकी सीरीज लिमिट हो गई, क्योंकि आयोनाइजेशन अगर करना होता तो ये जो है ना वन से इन्फिनिटी आता। अब ये इन्फिनिटी से वन में मतलब लाइमन की सीरीज लिमिट हो गई इन्फिनिटी से वन वाली, क्लियर। तो फर्स्ट तो है लाइमन की सीरीज लिमिट, तो हम बोल सकते हैं आयोनाइजेशन पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन नहीं, उल्टा एरो होता तो होता है। First member of Lyman no, first member तो टू से वन में होता। The series limit of Lyman बिल्कुल ये है, the series limit of Lyman यहाँ ये भी हो सकता है। आगे चेक करते हैं बी क्या है, बी हमारा देखो बामर में आ रहा है, बामर में भी कौन सा वन टू थ्री, तो third series third line of Balmer, तो थर्ड लाइन ऑफ बामर बिल्कुल दे रखा है, यहाँ पर भी third, third member of Balmer series बिल्कुल दे रखा है। आगे बात करते हैं सी की, तो ये पास्चन का है, पास्चन का first second member of Paschen, तो हम बोल सकते हैं सेकंड मेंबर ऑफ पास्चन, तो हमारे पास सॉरी ये सेकंड मेंबर ऑफ पाशन, तो थर्ड जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा, सारे के सारी चीजें मैच कर रही है यहाँ पर। क्लियर, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 101 बोला if an emitter current I is change by 4 milli ampere, कि एमीटर का जो करंट है ना आई, वो चेंज हुआ है 4 मिली एम्पियर से, तो बोला the collector current gain by 3.5 milli ampere, तो कलेक्टर करंट जो है वो गेन कर दिया कितने से, 3.5 मिली एम्पियर से। तो डेल्टा आई बी की वैल्यू भी हम बता सकते हैं, क्योंकि आई क्या होता है, आई सी प्लस आई बी, तो ये आएगा 0.5 मिली एम्पियर। हमसे क्या पूछा है, वैल्यू ऑफ बीटा, तो बीटा होता है हमारे पास delta I C upon delta I B, value रख दो, डेल्टा आई सी की वैल्यू है 3.5 milli ampere, delta I B की वैल्यू आ गई 0.5 मिली एम्पियर, तो बीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास 7, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 102। हाँ भाई, तो देखो पूरे के पूरे इस सेशन से तुम्हें अच्छा खासा आइडिया लग गया होगा कि किस तरह के क्वेश्चन जो है वो JEE Main के एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्लियर। सेमीकंडक्टर में, वेव ऑप्टिक्स में और एटॉमिक स्ट्रक्चर में हम बात करें उन्हीं के जिनके हमने यहाँ क्वेश्चन लिए हैं, तो सेमीकंडक्टर में मेजोरिटी में जो क्वेश्चन आया है वो तो लॉजिक सर्किट से आया है और साथ में हमारे पास वोल्टेज रेगुलेटर से आया है, इससे मेजोरिटी में क्वेश्चन आया। वेव ऑप्टिक्स में बात करें तो इंटरफेरेंस में भाई मैक्सिमा मिनिमा का रेशो और फ्रिंज विड्थ पे क्वेश्चन आया है, और डिफ्रैक्शन की बात करें तो वहां पर हमारे पास angular fringe width of central maxima का आया है। इन्हीं से मेजोरिटी में क्वेश्चन जो है इन चैप्टर से बने हैं। ठीक है, साथ में अगर एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात करें तो जो हमारे पास एनर्जी के ट्रांजिशन जो हो रहे हैं उनसे मेजोरिटी में क्वेश्चन यहाँ पर हमको देखने को मिले हैं। तो अच्छा खासा आइडिया लग गया है भाई हमें कि इन एग्जाम्स में, JEE Main में एग्जाम में इन चैप्टर से कौन सा जो पोर्शन है वो मेजोरिटी में क्वेश्चन देता है हमें। क्लियर, तो समझ गए होंगे आपको करना क्या है, इन वाले पोर्शन को आपको स्पेशली देखना है। ठीक है, स्पेशली इसके फॉर्मूले जो है आपको फिर से रिवीजन करने हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 102 की तरफ। फिर से देखो हमारे पास जीनर डायोड का क्वेश्चन आ गया है। बोला in connection with the circuit draw below the value of current through 2 kilo ohm resistor is, तो 2 किलो ओम में से हमको क्या निकालना है, करंट निकालना है। ठीक है, तो देखना जरा, तो ये 0 वोल्ट, ये यहाँ 10, ये यहाँ 10 हो गया। ठीक है, ये यहाँ 0 हो गया। अब हमें नहीं पता जीनर डायोड ऑपरेट कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो चेक करो। शुरुआत में मान लो ये ओपन सर्किट है, एक्ट नहीं कर रहा, तो 2 किलो ओम पे वोल्टेज कितना आएगा, 2 किलो ओम पे वोल्टेज आ जाएगा two upon three into ten, तो ये वैल्यू आ गई 6.67, ये तो ज़्यादा आ गई इससे, मतलब डेफिनेटली ऑपरेट करेगा क्योंकि 5 से ज़्यादा तो बढ़ने नहीं देगा, तो ये तो पता लग गया कि ये ऑपरेट कर रहा है ये।
अब देखते हैं ऑपरेट कर रहा है तो यहाँ जीरो, यहाँ फाइव रहेगा, ये जीरो, ये टेन, ये टेन, इधर से करंट कितना आया ten minus five upon one kilo ohm, तो इधर से आया हमारे पास फाइव मिली एम्पियर। इधर जाएगा कितना, तो यहाँ से देखो फाइव बाई पोटेंशियल डिफरेंस कितना है इसमें, फाइव माइनस जीरो मतलब फाइव बाई टू, तो टू पॉइंट फाइव मिली एम्पियर इधर गया। अब इसने पूछा क्या है टू किलो ओम में से करंट, तो ये आ गया two, two point five milli ampere, या बोल दो twenty five into ten to the power minus four ampere. तो ये जो स्पेस जो दे रखा है इस जगह ट्वेंटी फाइव वैल्यू रही होगी इसकी। क्लियर, सिंपल क्वेश्चन था। आगे बढ़ते जरा क्वेश्चन नंबर वन जीरो टू की तरफ, sorry one zero three. The following logic gate is equivalent to, फिर से वही करना है हमें, आउटपुट निकालना है, इक्विवेलेंट किसके है। तो यहाँ देखो ये नैंड गेट को कॉमन इनपुट दिया है, तो ये नॉट गेट की तरह बिहेव करेगा, ये भी नॉट गेट. नैंड गेट क्या करेगा, पहले तो मल्टीप्लाई करेगा फिर बार लगाएगा। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास A double bar plus B double bar, मतलब ए प्लस बी, ये तो आ गया यहाँ। अब ये फिर से नॉट गेट की तरह बिहेव करेगा तो ए प्लस बी का बार, तो ये और नहीं नॉर गेट है हमारे पास, तो करेक्ट आंसर आएगा इसका हमारे पास first option. Okay, next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन जीरो फोर देखें। The atomic hydrogen emit a line spectrum consisting of various series, which series of hydrogen atomic spectra lies in visible region. Theoretical question. तो देखो हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम में जो वार्मर सीरीज जो होती है उसमें जो स्पेक्ट्रल लाइंस जो होती है वो विजिबल रीजन में लाई करती हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास वार्मर सीरीज, मतलब फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये वैसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखने वाला है, कई बार क्वेश्चंस में लैंग्वेज की फॉर्म में आ जाएगा कि भाई हमारे पास जो लाइट जो है वो ऐसा ट्रांजिशन दे रही है, मान लो कि इसमें से फोर से विजिबल लाइट देते हुए हाइड्रोजन में ट्रांजिशन दे रही है। सुनना जरा क्या बोल रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं आपको बोल दिया कि लाइट का जो ट्रांजिशन जो है हाइड्रोजन में वो कैसा हुआ है, एन इक्वल टू फोर से किसी सेल में हुआ है, किसी ऑर्बिट में हुआ है, जिससे विजिबल फोटो निकला, मतलब पक्का फोर से वो टू में गया होगा। तो वहां पर आपको किस लेवल में गया है, इस तरह की चीजें भी काम में ली जा सकती है उसकी, ठीक है। तो बोला वन जीरो फाइव में which one of the following will be the output of the given circuit, again output देखना है। तो ये आ गया ए, ठीक है, ये आ गया ए, यहाँ से ये भी आ गया ए, ये बी आ गया, ये बी आ गया। तो देखो एंड गेट मल्टीप्लाई करा देगा, नॉट गेट बार लगा देगा, और गेट ऐड करा देगा। अब ये क्या करेगा, एंड गेट है फिर से मल्टीप्लाई कराएगा, तो A bar into A plus B. Solve करते हैं इसको तो ये बन जाएगा A bar plus B bar into A plus B. Solve करो, A into A bar zero, A into B bar plus B into B bar zero A bar into B, तो ये एक्सोर गेट हो गया, तो थर्ड ऑप्शन हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। तो one zero one zero six question देखें जरा, बोला particle of mass m moves in a circular orbit in a central potential field u r equal to u naught r to the power four. कि पार्टिकल जो है वो सर्कुलर मोशन कर रहा है ऐसे फील्ड में जहाँ पोटेंशियल जो है हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी जो है वो u naught r to the power four से वेरी कर रही है। बोला if Bohr's quantization condition are valid तो रेडियस जो है ना उसकी, उसका एन के साथ वेरिएशन देखना, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो एक तो हमें क्या दे रखा है, सेंट्रल पोटेंशियल फील्ड दे रखा है, इसका डिफरेंशिएशन करते हैं, डिफरेंशिएशन करते हैं d u by d r, तो यहाँ से हमें फोर्स का प्रोपोर्शनलिटी मिल जाएगा जो कि आएगा हमारे पास माइनस, ये आ जाएगा हमारे पास minus u naught three r to the power three. तो फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स की प्रोपोर्शनलिटी आ गई minus r to the power three के, जो कि हमारे पास होता है m v square by r. तो यहाँ से हम बोल सकते हैं बी स्क्वायर प्रोपोर्शनल आ गया minus r to the centripetal ना, तो इसलिए रेडियस के अलोंग ही होगा सेंटर की तरफ, तो प्रोपोर्शनलिटी में केवल b square proportional to r to the power four आ जाएगा। अब माइनस क्यों हटाया है मैंने, क्योंकि भाई ये भी माइनस में आया है। अब आर के साथ देखोगे तो सेंट्रीपिटल भी माइनस are की तरफ होता है, तो इसलिए माइनस से माइनस कैंसिल। तो बी स्क्वायर प्रोपोर्शनल आ गया are to the power four के, मतलब बी प्रोपोर्शनल आ गया आर स्क्वायर के। अब साथ में हम देखें तो भाई बोर का क्वांटाइजेशन काम मिले तो उसको क्या बोलता है कि angular momentum m b r होता है वो N H upon two pi के इक्वल होता है। तो देखो यहाँ से we are proportional N आ गया, अब वी की जगह आर स्क्वायर रख दो तो आर क्यूब प्रोपोर्शनल हो गया एन के, तो आर की वैल्यू प्रोपोर्शनल आ जाएगी n to the power one by three, तो अल्फा की वैल्यू यहाँ थ्री रही होगी। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 107 की तरफ चलते हैं। देखें जरा क्या बोला है, consider a tank made of glass refractive index 1.5 with a thick bottom, it is filled with a liquid of refractive index mu. इसको हमने म्यू से फिल कर दिया है। Clear? A student find that the irrespective of what is the angle of incidence is for a beam of light entering in the liquid, the light reflected from the liquid glass interface is never completely polarized. For this to happen, the minimum value of mu पूछी है। तो देखना सबसे पहले तो ब्रूस्टर एंगल पे क्वेश्चन है कि भाई रे जो है जब हमारे पास इस तरह से रेयरर से डेंसर में जा रही है तो एक ऐसा एंगल ऑफ इंसिडेंस आई आता है जिस पे रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड रे जो है वो 90 पे आ जाती है। क्लियर? और इस टाइम पे ये जो रिफ्लेक्टेड होती है ये परफेक्टली पोलराइज्ड होती है हमारे पास। क्लियर है क्या? ठीक है भाई। साथ में अगर बात करें ये म्यू वन है तो ये म्यू टू है, तो देखो ये आई तो ये भी आई, ये 90 तो ये 90 माइनस आई। तो यहाँ पर स्नेल्स लगाओ तो लिखोगे mu one sine i equal to mu two sine ninety minus i मतलब कॉस आई, तो यहाँ से टेन आई ब्रूस्टर एंगल की वैल्यू हो जाएगी mu two upon mu one. Basically तुम इसको ऐसे भी देख सकते हो कि यहाँ से आई की वैल्यू क्या आ गई, आई की वैल्यू आ गई tan inverse mu two upon mu one. ये तभी होता है जब आप रेयरर से डेंसर में जा रहे हो, मतलब म्यू टू ज़्यादा होगा म्यू वन कम होगा। अब इसको हमें यहाँ काम में लेके म्यू की रेंज बतानी है।
तो समझना जरा कि भाई क्या बोला है कि इस जगह पर कभी भी उसे रिफ्लेक्टेड जो रे है ना, कभी भी क्या नहीं मिली है, पोलराइज नहीं मिली है, चाहे कितना ही आई हो। तो मैंने क्या किया कि भाई इस जगह पे मान लो ये एंगल है आर, अब इस आर को मैं हमेशा ही अगर ब्रूस्टर एंगल से कम रख दूं तो कि आर की वैल्यू हमेशा ही कम है, मतलब आर की जो मैक्सिमम वैल्यू है ना वो भी यहां ब्रूस्टर एंगल से कम ही है, तो ये कभी भी 90 वाला केस नहीं बना पाएगी और पोलराइज नहीं दे पाएगी। क्लियर है क्या? ठीक है भाई। अब देखो आर की मैक्सिमम वैल्यू मतलब R maximum less than I B के, तो टेन आर मैक्सिमम की वैल्यू हो जाएगी लेस देन टेन आई बी, तो ten R maximum less than ten I B, ten I B की वैल्यू कम अपॉन ज़्यादा अपॉन कम, sorry mu two upon mu one, तो म्यू टू कितना three by two upon mu one कितना है म्यू, क्लियर, जिसमें गई वो अपॉन जिससे आई वो, ये आ गया हमारे पास टेन आर की value less than ten R maximum की वैल्यू इससे कम होनी चाहिए। अब आर मैक्सिमम कैसे निकालें, तो यहाँ स्नेल्स लॉ लगाते हैं, ये आर तो ये आर, स्नेल्स लॉ लगाओ तो यहाँ लिखोगे क्या लिखोगे, one sine I equal to mu sine R, right. अब देखो तुम्हें आर की वैल्यू मैक्सिमम चाहिए तो आई की भी वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए, तो आई की मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है 90, तो इसके करस्पॉन्डिंग साइन आर मैक्सिमम कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा साइन 90 अपॉन म्यू मतलब वन अपॉन म्यू। इसके करस्पॉन्डिंग टेन आर मैक्सिमम निकाला जा सकता है कितना, one upon under root mu square minus one, ठीक है, ये वैल्यू यहाँ रख दो तो ये आ जाएगी one upon under root mu square minus one की वैल्यू लेस देन है थ्री बाई टू म्यू की। यहाँ से अपन अब इजीली सॉल्व कर सकते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर कर दें, ठीक है, तो मैं जरा अलग से कर देता हूँ इसे, ठीक है, तो ये वैल्यू आ जाएगी, दोनों तरफ स्क्वायर करें तो one upon mu square minus one is less than nine by four mu square, तो four mu square is less than nine mu square minus nine, तो ये इधर आ जाएगा nine less than five mu square, तो म्यू की जो वैल्यू है ग्रेटर देन होनी चाहिए थ्री बाई रूट फाइव के, तो म्यू की मिनिमम वैल्यू आ गई हमारे पास थ्री बाई रूट फाइव। अब ऑप्शन देखते हैं जरा, तो three by root five first option जो है हमारे पास यही हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, तो ये इस सीरीज का सबसे लास्ट क्वेश्चन है। देखें बोला है in a Young double slit experiment with the separation 0.1 mm one observes a bright fringe at angle 1 by 40 radian by using light of wavelength lambda 1. When the light of wavelength lambda 2 is used, a bright fringe is seen at the same angle. Same angle पे हमें lambda 1 से भी मैक्सिमम मिला, lambda 2 से भी मैक्सिमम मिला। तो बोला इसने given that lambda 1 and lambda 2 are all in visible range, lambda 1 और lambda 2 की वैल्यू वो इस रीजन में होनी चाहिए, तो उनकी वैल्यू करस्पॉन्डिंग पूछिए। ठीक है भाई, तो यहां से देखना, यहां से किसी एंगल थीटा पर अगर यहां अगर बात करूं तो पाथ डिफरेंस की वैल्यू क्या लिखी जाएगी, स्लिट्स के बीच की डिस्टेंस अगर डी है तो डी साइन थीटा, अगर यहाँ मैक्सिमम बनाया तो ये वैल्यू होगी एन लैम्डा के इक्वल। क्लियर? ठीक है भाई। अब थीटा दे रखा है वन बाई फोर्टी, मतलब वेरी स्मॉल, तो साइन थीटा को थीटा लिख सकते हो, तो d theta equal to n lambda. जो लैम्डा है ना वो डी थीटा बाई एन रहे होंगे यहाँ पर, ठीक है। अब ये वाली वैल्यू, वो वैल्यू हम चेक कर लेंगे, एन की वैल्यू वन टू थ्री रख के जो इस रीजन में लाई कर रही है, तो देखना जरा कौन कौन से लाई करेंगे। इसको जरा मैं इरेज कर देता हूं। यहां से लैम्डा की वैल्यू आ गई d theta by n, d की वैल्यू है हमारे पास ten to the power minus four metre, theta की वैल्यू है वन बाई फोर्टी, एन की वैल्यू हमें रखनी है, तो लैम्डा की वैल्यू आएगी यहाँ से हमारे पास ten to the power minus five one by four by n, ठीक है, ओके। इसको ऊपर नीचे नैनोमीटर में लाना ना, तो इसको क्या करते हैं, ऊपर नीचे अपन ten to the power four से डिवाइड कर देते हैं, ten to the power four, ten to the power four, तो ये बन जाएगा हमारे पास two five double zero by n, ten to the power nine nanometre. अब रखो एन की वैल्यू, एन की वैल्यू वन रखते हैं तो लैम्डा आएगा two five double zero nanometre, but वो इस रीजन में लाई नहीं कर रहा तो ये तो आंसर होगा नहीं। लैम्डा अगला देखते हैं, एन की जगह टू रखो तो ये आ जाएगा हमारे पास वन टू फाइव जीरो नैनोमीटर, ये भी लाई नहीं कर रहा तो ये भी आंसर नहीं होगा। अगला देखो थ्री रखो तो थ्री रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास eight three three nanometre, eight three point three three point three three, तो ये भी इस रीजन में लाई नहीं कर रहा तो ये भी नहीं लेंगे हम। बेसिकली आप ऑप्शन से चेक कर सकते हो यार कि किसके आसपास आपको आंसर लाना, बट मैं सारे कैलकुलेट करके बता रहा हूँ जो जो इसमें लाई कर रहे होंगे उस हिसाब से। एन की वैल्यू फोर रख के देखो तो फोर रखो तो ये आ जाएगा हमारे पास सिक्स ट्वेंटी फाइव नैनोमीटर, तो एक तो ये लाई कर रहा है, ठीक है। दूसरा अगर अपन देखें तो फाइव रख दो अब एन की वैल्यू, तो फाइव रखेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास फाइव हंड्रेड नैनोमीटर, तो सिक्स ट्वेंटी फाइव, फाइव हंड्रेड दोनों दे रखे हैं हमें, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ, ठीक है। और भी चाहो और भी आगे चेक करके देख लो, जैसे मान लो थ्री एटी भी दे रखा है तो इससे कम पे कितना आएगा, सिक्स पे आएगा, सिक्स वैल्यू रख के देखते तो डिवाइड करोगे तो लैम्डा आ जाएगा अपने पास सिक्स से चार सौ सोलह के आसपास, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। सेवन से भी देख लो तीन सौ सत्तावन के आसपास, तो ऐसा कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, केवल वो दो मैच कर रहे हैं तो वही करेक्ट आंसर हो जाएंगे। बाकी ऐसे क्वेश्चंस में आप पहला ऑप्शन देखें भाई ऑप्शन कैसे दे रखे हैं अपन को, ऑप्शन के हिसाब से उसी के आसपास वाली वैल्यू लाने के लिए उसी नियरेस्ट इंटीजर से डिवाइड करें। तो ये हमारा डिस्कशन जो है कंप्लीट हुआ, ठीक है। इसी तरह से सही बच्चे जो हैं अपनी तैयारी कंटिन्यू रखें। सभी को गुड लक, thank you.